तो हमने लास्ट क्लास में क्या डिस्कस किया था? ह्यूमिडिटी क्या होता है? ह्यूमिडिटी हवा में जलवाष्प की मात्रा है ना। गुड। कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के। कौन कौन से? सापेक्षिक, निरपेक्ष एवं विशिष्ट। Absolute, relative and specific. Good. What is absolute humidity? हाँ ला देना। What is absolute humidity? हवा में जो एक्चुअल अमाउंट है, किसका? किसका? ह्यूमिडिटी का, वाटर वेपर, जलवाष्प का। ठीक है। सापेक्षिक क्या होता है? उसके कैपेसिटी के परिप्रेक्ष्य में, उसके रिस्पेक्ट में, उसमें कितना परसेंट जब निकालते हैं कि उसकी क्षमता कितनी है। मान लो कि सौ की है और सौ ग्राम की मान लो क्षमता है और है उसमें हंड्रेड ग्राम, तो कितना हो गया? हंड्रेड परसेंट। और हंड्रेड की क्षमता है उसमें है twenty gram, then then twenty percent. Clear इतना? निरपेक्ष क्या है? एब्सोल्यूट। विशिष्ट क्या होता है वो? ग्राम पर किलोग्राम। और इस हिसाब से बताना हो तुम्हें absolute then gram per litre. ये तीनों क्लियर है? अच्छा, इससे हम आगे बढ़ते हैं। हमने पहले बात की एब्सोल्यूट की, तो डिस्कस किया था कि जैसे जैसे उनका एक क्वेश्चन है कि मान लो कि कोई भी हवा है नीचे धरती के सरफेस के पास में, जब वो ऊपर जाती है, तो हमने बात किया था रिलेटिव ह्यूमिडिटी की। ठीक है। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की बात करो तो जैसे ऊपर जाओगे तो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी घटेगा कि बढ़ेगा? घटेगा। वाकई? कब तक कांस्टेंट रहेगा? जब तक कि उसका कंडेंसेशन स्टार्ट ना हो जाए, मतलब कि ड्यू पॉइंट तक पहुँच ना जाए। ड्यू पॉइंट क्या होता है? जब जो जलवाष्प जो है, जल जो है अपने गैसियस स्टेट से लिक्विड स्टेट में आना शुरू हो जाए, वहाँ पे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी चेंज होना शुरू हो जाएगा। जैसे कि मान लो बढ़ेगा घटेगा? Is there any possibility that the air is going up in the troposphere, मतलब क्षोभ मंडल में, और उसकी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी घटे?
पॉसिबिलिटी है, इसी की तो पॉसिबिलिटी है। ड्यू पॉइंट तक पहुंचेगा, जो भी गैसियस हैं वाटर वेपर वो कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें। ये पॉसिबल है क्या कि ऊपर जाने से एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी बढ़ जाए? टेम्परेचर इन्वर्जन केस में क्या होगा, जब हवा ऊपर जा रही है हवा गर्म होगी, उसकी क्षमताएं बढ़ गई, लेकिन ज़रूरी ये नहीं है कि सिर्फ टेम्परेचर बढ़ने से, वहाँ पे जलवाष्प होना भी तो चाहिए ऑब्जर्व करने के लिए। तो बहुत रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में ऐसा हो सकता है कि बारिश हो रही हो और धूप भी हो, टेम्परेचर उसका बढ़ जाए। तो आम इन जनरल क्या बोलेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। इतना क्लियर है? तो रिलेटिव के साथ अगर बात करें तो हम ऊपर की ओर जाते हैं तो बढ़ता है घटता है। With altitude relative humidity increases और डिक्रीजेस, क्या होगा? अच्छा आप बता रहे हो डिक्रीज होगा, क्यों होगा? हाँ, तो वहाँ पहुँचने से पहले की बात करो, तो जैसे ऊपर जाएगा उसकी क्षमता बढ़ेगी घटेगी? क्षमता कम होगी, और क्षमता कम होगी तो उस, उसके रिस्पेक्ट में जो उसमें ऑलरेडी वाष्प है उसका परसेंटेज बढ़ेगा घटेगा? वापस देखो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं, मान लो ये अर्थ सरफेस है, यहाँ पे एयर मान लो कितने पे है, थर्टी डिग्री सेल्सियस, इसकी क्षमता यहाँ पे मान लो कितना है हंड्रेड ग्राम, इसमें है कितना फिफ्टी ग्राम, कितना है आर एच यहाँ पे फिफ्टी परसेंट है। यहाँ से ऊपर गए टेम्परेचर हो गया इसका कितना पंद्रह डिग्री सेल्सियस, क्षमता कितनी सौ है या कम हो जाएगा? मान लिया कि फिफ्टी ग्राम इसकी क्षमता हो गई, आधे पे आधा हमने कर दिया, ठीक है। अब इसमें कितना ह्यूमिडिटी है, अभी भी कितना है फिफ्टी ग्राम, तो आर एच कितना हो गया हंड्रेड परसेंट हो गया ना। तो अब बताओ ह्यूमिडिटी विद अल्टीट्यूड बढ़ता है घटता है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी। इतना क्लियर है? आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया कि अभी और कुछ है? डन? हाँ, क्या कैपेसिटी, क्योंकि हम विद अल्टीट्यूड क्या देखते हैं, टेम्परेचर कम होता है। कोई भी हवा जब गर्म होगा तो उसकी वाटर होल्ड करने की क्षमता ज़्यादा, और जब हवा ठंडी हो जाएगी तो कम। तो ऊपर जा रही है हवा तो उसकी टेम्परेचर कम हो रही है, तो उसकी क्षमताएं होल्ड करने की कम हो जाएंगी। Got it? With height the capacity of the air decreases to hold moisture. नहीं, टेम्परेचर कम हो रहा है।
पहली चीज बताओ, पहले रुक जाओ, एक्सपेंशन कंप्रेशन की बात छोड़ दो, ठीक है। सिंपल सी बात बताओ कि जब हवा ऊपर जा रही है तो ठंडा हो रही है, जब हवा ठंडा होती है तो उसकी वाटर होल्ड करने की क्षमता बढ़ती है घटती है? इतना क्लियर है? एक्सपेंशन कंप्रेशन छोड़ दो। टेम्परेचर क्यों घटती है? You want to, you mean to say that what is the source of energy to the atmosphere? Ultimately sun. लेकिन जो हमारा हवाएँ गर्म है किसकी वजह से है? अर्थ का विकिरण या सन का विकिरण? अर्थ का विकिरण। तो अर्थ से दूर जाओगे, जैसे तुम्हारे एक पड़ोसी वाले में आग लग जाए, वहाँ आग ताप रहो अपने कॉपी जला करके, तुम्हें हीट ज़्यादा महसूस होगा, और ये जलाए तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसका हीट एनर्जी का सोर्स क्या है? अर्थ का गर्म होना। जैसे जैसे अर्थ से दूर जाओगे टेम्परेचर कम होगा, दैट्स सिंपल। वो क्वेश्चन पूछने में असमर्थ है, एक बार पूछा, आंसर किया, उसी क्वेश्चन को इसने एक्सप्लेन किया, इसका आंसर किया, now he is trying to ask the same question. अभी तो इसने ही पूछा कि ये कहना चाह रहा है। ओहो, एयर का वाटर होल्ड करने की जो क्षमता है वो किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। ऊपर जा रहा है तो ठंडा हो रहा है, गर्म हो रहा है, तो कम होगी जब बढ़ेगी। अभी भी कंफ्यूजन है, हद है। ठीक है, तो आप लोगों का कितना हुआ ये? ह्यूमिडिटी क्लियर है, है ना? ठीक है, हम आते हैं अगले पॉइंट पे। डन, ये भी, ये भी क्लियर है। ये इसमें क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं? Amount of water vapour, amount of water vapour in the air is same, but हम अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो उसकी क्षमताएँ बढ़ रही हैं। Absolute humidity is again same, but relative humidity decrease होता जा रहा है। इतना के लिए इसका मतलब कि हम जब कोई हवा अगर हायर अल्टीट्यूड पे है, वहाँ से नीचे की ओर सबसाइड कर रही होगी, नीचे गिर रही होगी वो, ऐसे केसेस में उसका आर एच बढ़ेगा घटेगा, कम होता जाएगा। क्यों? क्योंकि हीटिंग होता जाएगा। इतना क्लियर? फिर भी क्लियर है। हाउ अबाउट दिस? जैसे जैसे एयर ऊपर जा रहा है टेम्परेचर कम होता जा रहा है उसका, ठीक है। अगर जब तक ड्यू पॉइंट तक नहीं पहुंचता है उसकी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी सेम, एंड रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ती जाएगी। 100 तक पहुंचने के बाद क्या होगा? Condensation and rainfall. About dew point, the point at which RH becomes 100% is called dew point. What is your dew point? आज ज़्यादा कंफ्यूज कर रहे हो तुम। वही बताने की कोशिश कर रहा है कि इस टेम्परेचर का ड्यू पॉइंट कितना है, इस एयर का, एयर मास का, मीन्स एयर पार्सल का 65 है। टेम्परेचर कितना है यहाँ पे, तो यहाँ पे कंडेंसेशन नहीं होगा। यहाँ पे आ गए, टेम्परेचर कम हो गया, अगेन नहीं हुआ, क्योंकि ड्यू पॉइंट कितना है, जब ये 65 पे आया तो ड्यू पॉइंट पहुंचा। हमारा आज प्रोसेसर स्लो हो गया है, चेक कराओ, वो भी पढ़ी हुई चीज़ में से आगे। अच्छा मान लो कि किसी कंप्यूटर स्लो चलना शुरू हो जाए तो रैम कम होता है, बढ़ा दोगे तो हो जाएगा। दूसरा ऑल्टरनेट क्या है, वो निकाल दो दिमाग से, घुस गया है वायरस। और क्या है, बेसिक कंप्यूटर लिटरेसी क्वेश्चन, रहने दो। Have you heard about SSD? लगा दो, बढ़ जाएगा। तुम अपने अंदर लगाओ थोड़ा मोटिवेशन का। शाम तक थक तो नहीं गए तुम लोग? आगे बढ़ते हैं। देखो एक्सेप्शनल केसेस क्या शो कर रहा है ये, जैसे जैसे हवा को कंप्रेस करोगे प्रेशर बढ़ेगा घटेगा। ऐसे भी लोग हैं जो कम होगा। हवा को जब कंप्रेस करोगे तो प्रेशर, ये क्या है वाटर वेपर, ये क्या है temperature. With temperature water vapour, temperature increases, pressure इसके कंपेरिजन में। क्लोज सिस्टम की बात कर रहा हूँ, क्लोज सिस्टम है उसको तुम जैसे जैसे क्या करो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रेशर उसका बढ़ेगा। जैसे कि प्रेशर कुकर में जैसे आंच तेज करते हो सीटियाँ जल्दी देती हो ना, समझ में आ गया। एक समय आएगा जब सैचुरेशन पॉइंट पहुंच जाएगा वो। ये क्या है, ओस, ड्यू है। ड्यू कब बनता है, सिंपल सी बात है, जब आर एच हंड्रेड परसेंट हो जाए। इसमें हो गया होगा, इसमें भी हो गया है। क्या कंडीशंस होने चाहिए ड्यू पॉइंट तक पहुंचने के लिए?
अगर क्लियर स्काई होगा तो क्या होगा? इवोपरेशन। रियली? ऐसे नहीं बोलो। अगर क्लियर स्काई होगा तो जो हवाएं का अपवर्ड मूवमेंट है ज़्यादा होगा, तो जब हवा ऊपर की ओर जाएगी तो नीचे कूलिंग होता रहेगा लगातार, और हवा ऊपर नहीं जाएगी तो कूलिंग नहीं होगा, तो फिर कंडेंसेशन भी नहीं होगा। ज़्यादा कूल होने के लिए ज़रूरी कि हवाएं ऊपर एस्केप कर जाएं। ऐसे केसेस में नीचे बिल्कुल क्लियर मिलेगा उसको हीट बाहर जाने के लिए, और ठंडा हो जाएगा। एक पॉइंट है जहाँ पे पहुँच जाएगा जिसे बोलते हैं ड्यू पॉइंट। वहाँ के बाद क्या होगा, वो पानी में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि ये क्लियर स्काई है तो हीट आसानी से बाहर एस्केप करेगा, और एस्केप करेगा तो क्या होगा, यहाँ पे सरफेस कोल्ड हो जाएगा, और जब सरफेस कोल्ड होगा तो मान लो जैसे ये कोल्ड हो जाए बिल्कुल चिल्ड, इसमें जो हवाएं टच करेंगी क्या होगी, वो अपना जो भी वाटर वेपर है कन्वर्ट हो जाएगी इसमें वाटर ड्रॉपलेट्स में। क्यों? क्योंकि उनकी क्षमताएं कम हो गई वाटर होल्ड करने की। तो जब कोई चीज़ ठंडी होती है तो उसकी क्षमताएं कम हो जाती है। So as long as you guys are excited about UPSC, वो अंदर तुम्हारे अंदर हीट एनर्जी है, एब्जॉर्ब करते रहोगे और ठंडे पड़ जाओगे तो ये क्या दिखा रहा है, नाउ ड्यू पॉइंट। ये नहीं पता, उससे पूछना पड़ेगा जाकर, पानी पी रहा था या उसे मज़ा आ रहा था। कई बार तुम खाली पर जाते हो घास के मैदान में, पानी की बूंदों पर रखते हो, he was maybe doing the same. बोलोगे सर ये कैसे पता आपको ही था कि शी था? I don't have answer. चलो उसको पता उसका आंसर। ये क्लियर है? Molecules of water in warm air, the moment it starts cooling what happens? It reaches to its dew point. So ultimately they will connect and become larger water droplets. Done. थोड़ा सा जो हमारे एयर में वाष्प हैं बहुत टाइनी स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होंगे, जब वो आपस में टच करेंगे तो बड़े हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे स्प्रे कर दो अपने टेबल डेस्क पे पानी, अलग अलग बातें नहीं प्लीज़। उसके बाद अगर उनको आपस में मिलाओ तो बड़े हो जाते हैं वाटर, बड़े हो गए एयर में, इतने बड़े हो गए ग्रेविटी में वो उड़ नहीं सकते, नीचे उनको आना पड़ेगा। होता है ऐसा? ठीक है, बाकी डिटेल बताऊंगा बाद में जब हम पढ़ेंगे प्रेसिपिटेशन में। स्मॉल जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं क्या कहे जाते हैं, साइज बड़ा हो गया तो क्या कहते हैं, अगर वो धरती पे आने से पहले इवैपोरेट हो गए तो क्या कहेंगे, एंड सो ऑन। ठीक है, बहुत सारे उसके टर्म्स हैं, will discuss in detail later on. देखो यहाँ पे Cloud droplets, very small water particles. Then after थोड़ा साइज बड़ा होता है तो क्या बोलते हैं उसे? Large cloud droplets. And then जब वो आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है? Rain drops start falling. Done. वहाँ पे क्या बता रहा है देखो, large cloud droplets fall and collide with the smaller droplets, coalesces into even larger droplets. छोटे छोटे आपस में मिलते जाएंगे और बड़े बनते जाएंगे, जब उनका साइज इतना बड़ा हो जाए कि अंडर ग्रेविटी। ये क्लियर है? एक रुई और एक लोहा, किसकी हवा में ज़्यादा उड़ने की संभावनाएं हैं? क्यों? वजन कम है। तो ये ऐसा कुछ रुई जैसा है, बिल्कुल स्मॉल ड्रॉपलेट्स आपस में मिलते हैं तो बड़े साइज हो जाते हैं, बड़ा होगा तो नीचे गिरेगा कि नहीं गिरेगा? समझ में आया? ये क्या हो रहा है? R H factor. R H factor क्या होता है? बंदर का। तुम्हारा आर एच फैक्टर क्या है? ब्लड से पॉजिटिव है कि नेगेटिव ब्लड ग्रुप है? जिनमें पॉजिटिव ब्लड ग्रुप होता है उनमें आर एच फैक्टर क्या होता है? पॉजिटिव। वो आर एच फैक्टर के हिसाब से ही बोलते हैं कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर तुम शादी करोगे कल को, तो ध्यान रखना कि तुम्हारी वाइफ का अगर तुम्हारा पॉजिटिव है तो उसका नेगेटिव ना हो। कुंडली मिलाने से पहले ब्लड ग्रुप मिला लेना, और इन केस नेगेटिव हुआ, ias का क्वेश्चन है, विकलांग नहीं, ias का क्वेश्चन है, इन केस अगर आपके होने वाले पार्टनर का ब्लड ग्रुप नेगेटिव हुआ, फर्स्ट प्रेगनेंसी केस होता है, विदाउट इंजेक्शन अगर करोगे तो there is chances of death, the kid और द मदर। सेकेंड वाला में तो और डिजास्टर हो जाता है। ये मिलाते हैं तो कुछ मिला लिया करें। ये क्लियर है? जैसे जैसे हवाएं, जैसे जैसे क्या होगा बताओ, टेम्परेचर बढ़ेगा, क्या होगा? यहाँ पे लगातार एवोपरेशन बढ़ता जा रहा है, बढ़ेगा तो इसमें वाटर का ड्रॉपलेट मतलब जो अमाउंट है वाटर वेपर का वो बढ़ता गया। जब बढ़ता गया बढ़ता गया, एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पे ये फर्दर होल्ड नहीं कर सकता और इसका सेचुरेशन पॉइंट पहुँच गया। दो ही तरीके होते हैं हवा का सेचुरेशन पॉइंट पहुँचने का। एक ट्यूशन ले लो या तुम उठो वहाँ से जाकर बैठो, अगली बार हुआ उनमें से एक बाहर जाओगे, ठीक है, वाटर ड्रॉपलेट्स की तरह। देखो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ दे कि पढ़ाना चाहते हो अगर आर एच, क्या तरीका है? उसको ठंडा करते जाओ या ऊपर भेज करके करो, ये उसको कूलिंग कर दो। और दूसरा मॉइस्चर बढ़ा दो। जैसे मान लो कि ये लैंड एरिया है, ये वाटर बॉडीज, लैंड एरिया पे जो एयर है माना थर्टी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है और इसमें पचास ग्राम मॉइस्चर है। जैसे ये बहती हुई हवा के कहाँ आ जाए, ओशन के ऊपर, एब्जॉर्प्शन इवेपोरेशन ज़्यादा, मॉइस्चर की मात्रा बढ़ जाएगी, आर एच बढ़ गया। ये क्लियर है? दो तरीके से बढ़ा सकते हैं। तो अपना ias में मार्क्स कैसे बढ़ा सकते हो बताना कल, तरीके से बताना कौन कौन सा है। नाउ गौर करना ध्यान से, एक तो होता है ड्यू पॉइंट हमारा कि वह पॉइंट, वह टेम्परेचर जहाँ पे वाटर वेपर जो है वो वाटर ड्रॉपलेट्स में लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। जब वही ड्यू पॉइंट टू डिग्री से कम हो जाए, ऐसे केसेस में जो वाटर वेपर है वो वाटर ड्रॉपलेट्स में ना होके क्या बनेगा, आइस में कन्वर्ट, सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। ये बात समझ में आई? तो हम फिर क्या बोलेंगे, हिमांक। हाँ, क्या लिखा है यहाँ पे, फ्रोस्ट। फ्रोस्ट कैसे बनता है? जब आपका ड्यू पॉइंट होता है वो बिलो टू डिग्री सेल्सियस हो जाए। जैसे फॉर एग्जांपल आप लेह लद्दाख में जाते हो, ठंड का मौसम है, एक गिलास पानी को ऊपर की ओर उड़लते हो, ये गिरने से पहले क्या क्या बन जाता है, आइस। जैसे कि अभी आपने थोड़ा देर पहले देखा था, ये वाला देखो पॉइंट, ये कौन सा केस है, इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है, पॉइंट कह रहा हूँ, इसका जो ड्यू पॉइंट है वो जी, बिलो जीरो है या एबव जीरो है? अगर बिलो जीरो होता तो एयर में गैसियस पार्टिकल्स हमारे हैं किसका, वाटर ड्रॉपलेट्स का, डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो जाता, जीरो के ऊपर ही पानी रहता है, उसके नीचे क्या हो जाता है वो, इतना क्लियर है? जब कभी भी ऐसा हो जहाँ पे आपका कौन सा पॉइंट का जो ड्यू पॉइंट है वो बिलो जीरो डिग्री हो जाए तो डायरेक्टली वो गैस से किसमें कन्वर्ट होगा, सॉलिड में। आगे पढ़ना क्या होता है कि गैस से सॉलिड हो जाए तो, इतना क्लियर? एवरीवेयर, एवरीवेयर। जैसे कि ऊपर आइस हेल स्टॉर्म आ रहा होता है, नीचे स्नोफॉल होता है, कैसे होता है? जस्ट बिकॉज ऑफ इट। हमारे यहाँ टेम्परेचर जीरो से ज़्यादा बारिश होती है, जहाँ पे जीरो के आसपास हो एग्जैक्टली, कभी वन, कभी माइनस वन, कभी वन, कभी पॉइंट फाइव, कभी माइनस पॉइंट फाइव, ऐसा होता है कई बार। ऐसे केसेस में स्नोफॉल होगा, फ्लेक्स आएँगे। जब ज़्यादा माइनस हो जाएगा तो बर्फ में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। जितना ज़्यादा कम टेम्परेचर करोगे उतना ही जो आइस क्रिस्टल्स हैं, साइज तो बड़े होंगे, साथ में वो कठोर होते जाएँगे। और जब टेम्परेचर माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस, क्या बोलेंगे उसे, यूपीएससी क्वेश्चन नहीं पूछा, लेकिन मैं पूछ रहा हूँ, हो सकता है पूछ दे आपसे कल को। अगर टेम्परेचर जो है माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस हो जाए, ऐसे केसेस में जो हमारा गैस में वाटर वेपर है वो कन्वर्ट होगा अगेन आइस क्रिस्टल्स में। उस आइस क्रिस्टल्स का नाम क्या है? इसे कहते हैं डायमंड डस्ट। क्या बोलते हैं? Diamond dust, minus thirty degree Celsius. और ऐसे टेम्परेचर आइस क्रिस्टल्स आपके बॉडी में टच करते हैं, जहाँ भी टच कर जाते हैं, मान लो आपका हाथ ऐसे उसमें ने रख दिया या खाली पैर आप उस पर चल दिया आपने, आपके पैर काटने पड़े। ये बात समझ में आई? डिटेल डिस्कशन साइंस टेक में। हाँ, बात समझ में आ गई। इसीलिए जो जाते हैं लेह, कहाँ पे हमारा highest battle ground of the world कौन सा है? सियाचिन। वहाँ का टेम्परेचर माइनस फोर्टी फाइव समटाइम्स। ऐसे केसेस में अगर आपने खाली पैर, हाथ या कुछ भी वॉक किया और तो आपको टच हो गया बॉडी में, तो फिर वो क्या करना पड़ेगा? कट के बाहर निकालना पड़ेगा उस जो एक लिमिट से बियॉन्ड होता है। तो जैसे कि क्या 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 फ्रॉस्ट बाइट हो जाएगा ना, वो काम ही करना बंद कर देगा शरीर, एकदम हार्ड, वहाँ ब्लड सर्कुलेशन रुक जाएगा। जहाँ ब्लड सर्कुलेशन रुक गया वहाँ पे कोई काम करेगा वो। और कोई चीज़ अगर बहुत खतरनाक है फिर उसका असर दूसरे बॉडी पार्ट में होगा, उससे अच्छा है उसको ट्रांसफ़र होगा ना। अगर लगातार बर्फ़ के तिल्ले पे खड़े हो जाओ, मैं क्या पूरे यहाँ पे गर्मी लग रहा होगा, वहाँ ठंडी लगेगा कि धीरे धीरे पूरा ठंडा हो जाओगे। बात समझ में आ गई? जैसे कि मैंने बर्फ़ के बारे में कहा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन लेना। कुछ ऐसे खतरनाक जहरीले जानवर होते हैं जंगलों में, बिच्छू होते हैं कुछ। कई बार क्या होता है कि कई एक साल से बड़े बड़े बिच्छू होते हैं एकदम, वो गाँव में होते हैं, जंगली जानवर जा रहे होते हैं, बारिश से बचने के लिए उनको बाइट करते हैं, वो वहीं निपट जाते हैं और प्लस में वो पूरा स्वेल हो जा, कर जाते हैं। एक बार बक्सर डिस्ट्रिक्ट आ रहा, जानते हो कहाँ है बक्सर? बक्सर फेमस है इस बार के लिए एग्जाम में ध्यान रखना, आ सकता है। वहाँ के दो आर्मी ऑफिसर थे, वो लोग चले गए उसमें कल में करते करते आगे ऐसे ही बढ़ते बढ़ते हाथी मरा पड़ा था, हाथी पूरा फूला हुआ था, कि इसको लात मार उठ जाएगा, उसने ऐसे उसको लात मारा, उसका पैर उसके हाथी के अंदर चला गया, पूरा जहरीला होके स्वेल हो चुका था। और उसके बाद उन आर्मी ऑफिसर का पैर काटना पड़ा। रियल घटना है कहाँ का? बक्सर डिस्ट्रिक्ट के आर्मी ऑफिसर। लात मारना हर किसी, बाकी समझ जाओ, ये समझ में आ गया फ्रॉस्ट बाइट क्या होता है, बच के रहना इससे। देखो लेस देन और इक्वल टू 55 क्या होना चाहिए कि सिर्फ ह्यूमिडिटी समझना काफ़ी नहीं है। आप न्यूज़ में पढ़ते हो कि यहाँ पे इतना ह्यूमिडिटी है, वहाँ पे इतना ह्यूमिडिटी है, पढ़ते हो, आइडिया भी हो कि कौन सा ख़राब है कौन सा बढ़िया है। यूपीएससी का स्टूडेंट हो ना, क्या ये आर एच है, ठीक है, क्या है ये? रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, ठीक है। अगर ये 55 के आसपास है तो ड्राई एंड कंफर्टेबल, ना ज़्यादा पानी है हवा में ना ही कम पानी है, so you will feel better. अगर बहुत कम हो जाएगा तो क्या होगा? अगर हवा में बिल्कुल पानी फिनिश हो जाए, ऐसे केसेस में जो आपके बॉडी पे थोड़ा बहुत जो भी मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा हवा, और अब आपका बॉडी बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। आपके होंठ जो फटते हैं ठंड के दिनों में, जस्ट बिकॉज जो लुब्रिकेंट से थोड़ा सा आपका होंठ गीले रहते हैं तो सेफ रहते हैं, बिल्कुल ड्राई होगा तो आपको फट जाएंगे, वो लगाना पड़ता है मॉइस्चराइजर। इतनी बात समझ में आई? अब एक्सेसिव हो जाए अगर वाटर वेपर तो स्टिकी होगा, पसीना आएगा, सूखेगा ही नहीं। तो इतना आइडिया हो कि कहते हैं हाई ह्यूमिडिटी लो ह्यूमिडिटी, इसका मतलब क्या है? 55 से ज़्यादा बुरा है, 55 से कम तो 55 के आसपास है तो बढ़िया है, उसे बहुत कम होगा तो भी ख़राब है, बहुत ज़्यादा होगा तभी ख़राब है। अब आप आंसर करो, ठंड के दिनों में ये 55 से 10 की तरफ बढ़ेगा, 55 से 90 की तरफ बढ़ेगा? ये आंसर करेंगे। वाह, मतलब हवा में पानी की मात्रा बढ़ जाएगी। फिर आंसर क्यों कर रहे हो? फिर आंसर क्यों कर रहे हो? आपका टाइम ख़त्म। आप बताओगे गर्मी के दिन में अगर मान लो अभी 55 है, अभी गर्मी आ रहा है, जून महीने से आते आते क्या लगता है हवा में जो ह्यूमिडिटी की मात्रा है वो 90 की तरफ बढ़ेगा या फिर जीरो, अ, 10 के आसपास? एक आम भाषा में कहें तो हवा गर्म होती जाएगी, उसकी क्षमता क्या होगा वाटर को होल्ड करने की बढ़ती जाएगी, तो वो क्या होगा 55 से किधर जाएगा? 90 की तरफ। इतनी बात समझ में आई? बस यही केस रिवर्स हो जाएगा, ये चा-, जाएगी, संभावना है, लेकिन डेजर्ट में चले जाओ, टेम्परेचर बढ़ा लेकिन पानी है ही नहीं एब्जॉर्ब करने के लिए, ऐसे केसेस में कम हो गया। इतना क्लियर है? गुड। अब 55 से 65 के बीच में है तो थोड़ा सा स्टिकी एंड मगी होना शुरू हो गया, तो ये यहाँ से डिजास्टरस केस होना शुरू हुआ। और इससे ज़्यादा हुआ अगर चिपचिपा होना, इतना समझ जाओ, ये बात समझ में आई? और इससे ज़्यादा हुआ तो अब यहाँ पे upsc क्वेश्चन पूछते हैं आपसे कि अगर हवा में वाटर वेपर की मात्रा, जलवाष्प की मात्रा बढ़ जाए लगभग 90% के आसपास, it's what will be the impact on human health of increasing relative humidity? अगर हवा में जलवाष्प की मात्रा बढ़े लगभग 90 के आसपास हो जाए तो उसका मानव शरीर पे, मानव के स्वास्थ्य पे क्या प्रभाव पड़ेगा?
आपके टॉक्सिन्स बाहर नहीं जाएंगे, आप चिपचिपा फील करोगे और कई सारी बीमारियां हो सकती हैं। पैथोजन अटैक उसी में होता है ना। पैथोजन में कौन सा, पैथोजन में कौन सा? बैक्टीरिया खास करके, फंगस खास करके। याद रखना जो वायरस होता है वो ड्राई कंडीशन में होता है। कब होता है? वायरस अटैक करता है जब ड्राई रहेगा तो। और जब मॉइस्चर कब होगा, जैसे बारिश के दिनों में लोगों को बुखार होता है ना थोड़ा सा, तो कौन सा बैक्टीरियल होता है, वायरल? बैक्टीरियल होता है, इसलिए एंटीबायोटिक खाते हो बारिश के दिनों में। इतनी क्लैरिटी है, समझ में आ रहा है? आगे बढ़ूँ, एंटीवायरल मेडिसिन ले, ठीक है। बाकी क्लासेस डॉक्टर से पूछ लेना अपना, सर कौन सी दवा खाई जाए। Then जैसे कुछ लोगों को ये लगा था कि जब गर्मी बढ़ेगी तो कोरोना वायरस घट जाएगा, मर जाएगा धूप में, लेकिन वायरस क्या करता है, टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसको कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ता है। ड्राई वाले कंडीशन में ज़्यादा कौन अटैक करता है? वायरस। तो अगर बारिश ना हो रहा हो और टेम्परेचर बढ़ जाए, मतलब ह्यूमिडिटी कम हो, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगा तो बैक्टीरियल एंड फंगस, और ह्यूमिडिटी कम होगा तो वायरस। अगेन ये क्वेश्चन अभी नहीं पूछा है, पूछ सकता है। ये क्या हो रहा है यहाँ पे देखो तो, लो ड्यू पॉइंट हो ऐसे केसेस में स्वेट इवोपरेट्स इजीली, पसीना निकल लेता है बाहर, और ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगा तो, मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि एक डिजिटल बोर्ड का ज़माना था नहीं अभी कुछ साल पहले, चौदह पंद्रह में कहाँ होता था ये, ज़्यादातर नहीं होता। तो उसने क्लास में पूछा कि ये बोर्ड पे इमेजिन करके बताओ कि यहाँ पे बोर्ड है वाइट बोर्ड, इस पे आप लिखते हो किससे, मार्कर से। अगर क्लास की ह्यूमिडिटी हंड्रेड परसेंट हो जाए तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, आप लिख नहीं पाओगे क्योंकि उसमें लिक्विड है। जैसे इस पर लिखोगे वो लिक्विड ड्राई होगा ही नहीं तो आपको दिखेगा नहीं, पानी जैसा होगा, स्लिप कर रहा होगा। इतनी बात समझ में आ गई? कई बार देखा होगा कि यहाँ पे लिख रहे हो और वो नीचे टपक के जा रहा होता है। वो केस अगर ज़्यादा ख़राब ना हो इंक, फिर भी नीचे आ रहा है, इसका क्या मतलब होता है? क्या होगा, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है या कम है? ह्यूमिडिटी ज़्यादा है क्योंकि ड्राई आउट नहीं हो रहा है। क्लियर? आगे बढ़ो, खत्म हो गया। न्यू टॉपिक कौन सा है? Pressure belt. मेरी क्लास के बाद से तुम कहोगे सबसे ज़्यादा समझ तुम्हें ही आई होगी। जैसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो रहा है ऐसे भाग रहे हैं हिंदी वाले बाहर।
ब्रेन। तो अब तुम लोग बताओ प्रेशर बेल्ट क्या होता है, प्रेशर क्या होता है, प्रेशर क्या होता है? तुम लोगों के अभी जनरल साइंस क्लास में क्या चल रहा है अभी, क्या चल रहा है? आवाज नहीं आई। बायोलॉजी, फिजिक्स नहीं पढ़े अभी तक। चलो वैसे बताना मुझे, दाब क्या होता है? प्रेशर, फिर से बोलना। ये बहुत सही उन्होंने कहा। उन्होंने कहा क्या, प्रेशर मीन्स दाब की बात करूं मैं अगर, तो is equal to force per unit area. क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया। ये ध्यान रहेगा इतना। इसे क्या बोलते हैं? दाब, प्रेशर। सेम यही वहां भी अप्लाई होता है। बल अपॉन क्या होगा बोलो? क्षेत्र, लेकिन कौन सा क्षेत्र? Per unit area. अब देखते हैं कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कुछ ऐसा ही हो, होता होगा। यहीं से डिड्यूस कर लेते हैं हम लोग, खुद से निकाल लेते हैं कि क्या होना चाहिए। इतना क्लियर है, ध्यान रहेगा। फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। मान लो कि मैंने ये वाटर बॉटल है, मैं अपने हाथों पे रखा, ये एरिया ज़्यादा या कम इसके कंपैरिजन में? एरिया ज़्यादा। फोर्स तो सेम होगा ना, इसका फोर्स अप्लाई हुआ नीचे कितना लगेगा? What is the force applied by this water bottle? बोल सकता हूँ एम जी, एम जी हो सकता है, और एरिया इसका जो होगा एरिया, मैंने इसको उल्टा कर दिया, देखो ध्यान से, पानी मत गिरना। अब बताओ प्रेशर बढ़ा या घटा? कैसे? एरिया कम होगा। इसका मतलब कि इसको कम करोगे तो ये कह सकता हूँ pressure is inversely proportional to area. ये भी कह सकता हूँ प्रेशर इज जो समानुपाती है किसका? बल का, फोर्स का, फोर्स कह लो या फिर ये भी क्लियर है इतना, ध्यान रखना। आने वाले सैकड़ों क्वेश्चन इसमें बनाए जा सकते हैं इसी कॉन्सेप्ट पे, समझते हुए चलो। ये भी क्लियर वाटर बॉटल का आराम से, अगर इस तरह से है तो प्रेशर कम, और ऐसे है तो प्रेशर, क्योंकि एरिया कम हो गया, और मास क्या है इसका? कांस्टेंट है। ये क्लियर है? गुड, डन इतना। अब बताना मुझे ऑफ कोर्स मास बढ़ेगा तो प्रेशर बढ़ेगा, घटेगा तो घटेगा। आपका दोनों में चेंज होगा तो हाँ, तो जो डोमिनेंट होगा। क्लियर इतना? और ऐसा नहीं कि स्क्वायर वगैरह है, नॉर्मल है। अब आते हैं अगला पॉइंट इसी में। मान लो कि एक एरिया है, ये है माउंटेन्स रीजन। कौन सा है? माउंटेन, पहाड़ी। ये है प्लेटू रीजन, यहाँ से फुट हिल्स में आ जाओ, ये है मैदानी भाग, ठीक है। ट्रोपोपॉज सेम है हाइट, मान लो ये इक्वेटर के आसपास है, पहाड़ हो सकता है, प्लेटू हो सकता है, पठार, और मैदानी क्षेत्र हो सकता है प्लेन। ऐसे केसेस में मान लो कि ये इसकी हाइट फिक्स है, किसका? ट्रोपोपॉज की, मीन्स क्षोभ मंडल का ऊंचाई फिक्स है। तो इसमें पड़ने वाला बल पर यूनिट एरिया, बात नहीं अभी ध्यान सुनो, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जैसे ये एक यूनिट एरिया ले लिया मैंने, इसमें जो एयर पार्टिकल्स होंगे उनका पड़ने वाला भार, इतना क्लियर है। यहाँ पे लिया सेम उतना ही यूनिट हमने लिया, इसमें पड़ने वाला भार, यहाँ दिखाने का मतलब ज़्यादा होगा ना, जैसे जैसे ऊपर जाओगे तो एयर पार्टिकल कम होते जाएंगे, इतना क्लियर है। अब यहाँ की बात करो, सेम एरिया लिया हमने, नाउ यहाँ पे क्या है ज़्यादा, जैसे कम जाओगे कम होता जाएगा और ऊपर में उतना ही कम मिलेगा। डन। भार किसका? भार किसका? हवा का। एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता क्या है, किसी भी इकाई क्षेत्रफल पर हवा का पड़ने वाला जो भार होता है, वही तुमने पढ़ा था अभी ना। दाब क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया। अब फोर्स को हमने मास में कन्वर्ट किया तो M G per unit area. अब बताना इसका मास एम वन, इसका मास एम टू और इसका मास एम थ्री। एरिया सबका सेम है, ए ए और ए। यहाँ का प्रेशर पी वन क्या होगा? एम वन अपॉन ए। यहाँ का पी टू क्या होगा? एम टू अपॉन ए। यहाँ का पी थ्री क्या होगा? एम थ्री अपॉन, आप बताएं सबसे ज़्यादा दबाव कहाँ होगा? P one, P two, P three. Very good. आप बताओ पी वन पे, आप बताओ, आप लोग उनको समझाओ कि क्यों होगा पी वन ज़्यादा प्रेशर इसका। हाँ, कम क्षेत्र, हमने कहा क्षेत्र सबसे है ना, किसकी लंबाई? अच्छा, पी वन की लंबाई कम है कि ज़्यादा है? कम है तो ज़्यादा होगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? अच्छा, यहाँ पे हवा ज़्यादा है इससे, अधिक लंबाई है इसका, तो कम लंबाई होने से हवा कम है ज़्यादा, उसका भार ज़्यादा या कम, तो प्रेशर ज़्यादा या कम? यहाँ पे ज़्यादा हवा, उसका दबाव ज़्यादा, यहाँ पे सबसे अधिक हवा, दबाव सबसे ज़्यादा। और ये मान लो मैंने कह दिया ओशन है, कौन सा है ये? ओशन, इसका हाइट उससे भी कम, यहाँ पे जो हवा होगा, अब बात समझ में आई? तो सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहाँ पे होगा, पहाड़ों पे या समुद्र में? क्योंकि वहाँ पे एयर की मास ज़्यादा हो गई, दबाव ज़्यादा होगा। इतना क्लियर हुआ? समझ में आई? वो सही थे, आप दोनों गलत थे। यानी इतना बेसिक चल रहा हूँ, ऐसा कहीं लिखा भी है किताब में? वापस देखो, ये पहाड़ है, वापस देखो प्रेशर क्या होता है, दाब क्या होता है? दाब बराबर बल अपॉन क्षेत्र, ठीक है। ये क्षेत्र सब में सेम ले लिया हमने, कोई इशू? क्षेत्र की बात खत्म कर देते हैं। ये इस पे डिपेंड करेगा बल पे। बल क्या होता है? द्रव्यमान इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी, ठीक है, एम जी होता है ना। तो ये है एम वन, ये एम टू, ये एम थ्री। ज़्यादा मास किसका है, एम वन की, एम टू की, एम थ्री? एम थ्री में हवा ज़्यादा है, एयर पार्टिकल ज़्यादा तो मास ज़्यादा, उससे कम इसमें, उससे भी कम इसमें। इतना क्लियर इतना? तो अब बताओ कि जहाँ द्रव्यमान ज़्यादा वहाँ प्रेशर ज़्यादा या कम? क्लियर है? जैसे जैसे हम लोग ऊंचाई से नीचे की ओर आते हैं दबाव बढ़ता जाता है, तो मैक्सिमम दबाव कहाँ मिलेगा? समुद्र। ये क्लियर है? तो इसका मतलब पृथ्वी पे हम जहाँ कहीं भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करते हैं, जनरली किससे लेके चलते हैं हम लोग? समुद्र को लेकर। सबसे नीचे है वही मैक्सिमम होता है, वही होता है वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर। कितना उसको मानते हैं हम लोग? वन, एक यूनिट एरिया में। डन। अब जैसे जैसे पहाड़ों के ऊपर की ओर जाओगे, दाब कम या ज़्यादा? पहाड़ों पे जाओगे हवा की मात्रा कम, दबाव कम। जैसे कि दाब ऊपर कम है नीचे ज़्यादा है, तो कोई बल, बलून को छोड़ते हो जिसमें हीलियम गैस हो, तो हीलियम गैस का हल्का होता है भारी? हल्का होगा, तो हल्का होगा तो वो कहाँ जाएगा? ऊपर की ओर। हीलियम गैस कहाँ जाता है? ऊपर। कहाँ जाएगा ये? ऊपर की ओर। किस हाइट तक जाएगा? जब तक कि उसका बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर अंदर के प्रेशर से बराबर ना हो जाए। इतना क्लियर है? चलो दूसरा इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन लेते हैं। जैसे जैसे आप पहाड़ों के ऊपर ऊपर जाते हो, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ रहा है, घट रहा है? घट रहा है। इतना क्लियर है? तो मान लो कि हम लोग अर्थ सरफेस पे हैं, यहाँ पे प्लेन उड़ी, प्लेन यहाँ से उड़ना शुरू हुआ, जैसे जैसे ऊपर जाता जाएगा ये बताना प्रेशर बढ़ेगा घटेगा?
किसका, बाहर का कि अंदर का? बाहर का। चूंकि हम लोगों का रहने का आदत है इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर में, तो जो केबिन होता है प्लेन का उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमें कांस्टेंट रखते हैं, इसीलिए प्लेन की जो खिड़की होती है वो खुलती, और खुल जाएगी तो क्या होगा, अंदर का जो हवा है प्रेशर ज़्यादा और बाहर का कम, तो बाहर निकल जाएगा। और इतना होता है कि अगर तुम खोल दो तो सब कुछ A to Z everything will go out. Movie में देखा होगा, कई सारे मूवी में देखा होगा, सब बाहर निकल जाता है। इतनी बात समझ में आई? अब बताओ, जैसे जैसे ऊपर की ओर जाओगे, जैसे पहाड़ पे चढ़ रहे हो, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा या कम? कम होता जाएगा। तो सुना है कि पहाड़ों पे जब चढ़ते हैं तो ब्लीडिंग होने लगती है नाक से, क्यों होता होगा? जो आपका ब्लड प्रेशर है, ध्यान से देखो, जो ब्लड प्रेशर है आपका वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से बैलेंस्ड है। आपका जो खून है आपकी नसों में दौड़ रही है अंदर, वो उसको ब्रेक करके बाहर नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि बाहर से दबाव उतना ही है जितना उसका अंदर से बाहर की ओर दबाव है, तो बैलेंस्ड है। अगर अंदर से दबाव बढ़ जाए या फिर बाहर का दबाव कम हो जाए तो अंदर का ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा ना वो। इस हिसाब से जैसे जैसे ऊपर की ओर जाओगे ब्लड बाहर निकलने की कोशिश करेगा बॉडी से, और जो भी आपका सबसे वीक जोन होगा वहाँ से ब्लड बाहर आएगा। वीक जोन कौन सा है? नॉस्ट्रिल, वहाँ से ब्लड आने शुरू हो जाते हैं। ये बात समझ में आई? अच्छा, हवा को जब गर्म करोगे तो एक्सपेंड होगा, फैलेगा वो। मान लो बहुत ज़्यादा गर्मी का दिन, ऐसे केसेस में हवाएं बहुत ज़्यादा गर्म, और गर्म होगी तो कहाँ जाएगी? तो नीचे हवा कम या ज़्यादा? कम, तो दबाव हवा का कम, तो अंदर का दबाव ब्लड प्रेशर ज़्यादा, तो बाहर आता है ब्लड। गर्मी में नाक बनास फूट जाते हैं कई बार। Why it happens? Just because atmospheric pressure reduce during extreme hot. जब बहुत गर्मी होती है तो बाहर का दबाव कम, अंदर का दबाव तो बाहर आएगा खून। तो गर्मी में ब्लीडिंग क्यों होती है समझ में आया? पहाड़ों पे ब्लीडिंग क्यों होता है समझ में आया? एक क्वेश्चन तुम लोग कल बताना कि मान लो कि तुम्हें दाल पकाना हो, चावल बनाना हो, और सरफेस पे और दूसरा पहाड़ों पे, कहाँ पे जल्दी पकेगा? पानी पे? अच्छा, ओशन में। मतलब कि जहाँ कहीं भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होगा। और दाल जो पकाते हो किसमें पकाते हो? प्रेशर कुकर क्यों यूज़ करते हैं हम लोग? प्रेशर बढ़ जाता है तो जल्दी पक जाता है। जहाँ पे प्रेशर कम वहाँ देर से पकेगा, बीरबल की खिचड़ी हो जाएगी, राइट? पहाड़ों पे जाकर बनाओगे तो बीरबल खिचड़ी, और नीचे बना रहे हो तो तुम्हारे। इतनी बात समझ में आई? अब इस पे हज़ारों तरीके से क्वेश्चन बन सकता है कि नहीं एप्लीकेशन वाइज। चलो मेरे ख्याल से दाब क्या होता है और इसका एप्लीकेशन क्या होता है आपको समझ में। आगे बढ़ा जाए।
जितनी हाइट पे जाओगे उतना ही कम होता जाएगा। सबसे कम जो तुम मैक्सिमम महसूस कर सकते हो, एग्जोस्फीयर के बाहर जाओ, हवा है ही नहीं, निर्वात, निर्वात तो फिर क्या होगा, प्रेशर। और वहाँ पे अगर तुम्हें निर्वात में जाके छोड़ दिया जाए तो you will blast like a bomb. जैसे बलून को थोड़ा सा हम लोग करते तो क्या होता है, बढ़ जाता है वो। तो एक इंसान को लगभग एक हाइट पे जाओगे ना, मान लो कि तीस किलोमीटर की ऊंचाई, तीस नहीं तीस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पे ले गया तुम्हें और अचानक से बाहर निकाला, फिर क्या होगा तुम इसीलिए बोलोगे कि जो एस्ट्रोनॉट जाते हैं ऊपर, हेलो, स्पेस डॉकिंग भी करते हैं बाहर निकल के, ऐसे केसेस में कैसे जाते होंगे बाहर? ऐसा उनका सूट होता है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अंदर, और इसीलिए वो फूला फूला रहता है क्योंकि अंदर का एयर से वो प्रेशर मेंटेन करे बॉडी को। अगर ऐसा पहन लो स्टाइलिश चिपका सा सलमान खान, फिर ऊपर जाके कौन सा खान बन जाओगे? एक्सपेंशन खान बन जाओगे। You will exist nowhere. Done. अब लगता है थकान आपकी थोड़ी सी कम हो गई है, फिर से आ गया। तो प्रेशर क्या होता है बता दिया मैंने। तो मापना हो तो कैसे मापोगे? एम जी कहा था मैंने, मैंने एम जी कहा था ना, पर अपॉन एरिया। देखो तो एम जी इसको कन्वर्ट करें ऐसा कुछ हो सकता है क्या? रो क्या होता है? रो इज डेंसिटी क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम। यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखें क्या हम लोग, यहाँ पे बता रहा है pressure is equal to rho G H. हमने रो क्या होता है, जी तो रहेगा ही, और एच है। अगर यहाँ पे मैं कह दूँ मीटर स्क्वायर कर दूँ तो, तो M G H upon metre square कर दो, और एच के आप क्या कर दो, मीटर, ये काट दो तो क्या निकलेगा, ये वॉल्यूम है तो क्यूब है ना, वॉल्यूम है तो क्यूब है, मतलब M into M into M होगा, तो ये कट जाएगा, क्या बचा बताना तो M G upon M square, M G upon M square क्या होता है, मीटर स्क्वायर, एरिया होता है ना, मीटर स्क्वायर क्या होता है, और मीटर क्यूब क्या होता है, वॉल्यूम। देखो तो आ गया वही मास अपॉन, मतलब एम जी अपॉन एरिया कह सकते हैं उसको, एम रो जी एच। वापस कर देता हूँ मैं रिड्यूस, ध्यान से देखो, देखो तुमने पढ़ा pressure is equal to rho G H, इसका यूनिट लिखो। रो क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, ये जी है और ये एच है। मान लो हमने इसको और इसको कन्वर्ट कर दिया किसमें, ये मास रहने दो, कितना ये मास है, ये जी रहने दो, ठीक है। ये एच को हमने मीटर में मापेंगे हाइट, वॉल्यूम को metre into metre into metre में मापेंगे, मीटर मीटर कर सकता है, क्या बचा देखो तो M G upon M square, M square क्या होता है, एरिया आ गया एम जी अपॉन ए, यही कहा था हमने, फोर्स पर यूनिट एरिया। चलो, हालांकि मेरा काम था नहीं, बस समझ में आ गया कि हम लोग एम जी को रो जी एच भी कह सकते हैं, क्योंकि हम डेंसिटी डायरेक्ट यूज कर लेंगे। और कितने हाइट पे डेंसिटी कितना है बता सकते हैं कि वहाँ दा, दाब कितना होगा। वैसे इसकी जरूरत नहीं थी, बस मैं आपको बता दे रहा हूँ एक्स्ट्रा थोड़ा सा, आप बस इतना ध्यान रखो, दाब, वायु दाब ऊंचाई के साथ क्या होगी, घटेगी बढ़ेगी? ऊंचाई के साथ दाब घट जाएगा। इतना क्लियर है? चलो, और डेंसिटी भी कम होता है, जैसे डेंसिटी कम होगा तो क्या होगा, दाब कम हो जाएगा। हाइट कम होगा तो दाब बढ़ेगा, हाइट बढ़ेगा तो दाब घटेगा, क्योंकि हवा कम हो रही है इसलिए। इतनी बात समझ में आई? चलो, जैसे जैसे ऊंचाई पे जा रहे हो हवा की मात्रा बढ़ रही घट रही है, जैसे जैसे ऊंचाई पे जाओगे हवा की मात्रा कम होगी तो उसका दबाव, जैसे कि पहाड़ों पे हवा कम थी दबाव कम था। इतनी बात समझ में आई? चलो वापस, अगर तुमसे कोई क्वेश्चन पूछ दे, ये है वाटर बॉडी, ठीक है, यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर मान लिया है सपोज 1000 मिली बार, नाम सुना है मिली बार? बार मतलब प्रेशर मापने का यूनिट हमारा है। यहाँ पे आ जाओ इतनी गहराई में, अब बताओ यहाँ का जो होगा ये 1000 मिली बार से ज़्यादा होगा या कम होगा? कैसे ज़्यादा होगा? हवा का जो दाब है सो है ही, साथ में पानी का भी दाब है, तो मतलब पानी के अंदर जितना जाओगे दाब बढ़ेगा घटेगा? ये भी क्वेश्चन आ सकता है, कितना बढ़ेगा? इसका यूनिट एरिया ले लो, जैसे मैंने कहा ऐसे या फिर ऐसे, इस पे डिपेंड करता है ना। तो जिस चीज़ पे दाब की तुम बात कर रहे हो उसका एरिया ले लो, और मान लो कि ये इतना एरिया इसका है ए, ये तो होगा कितना, एम जी एच तो होगा ही, एम जी एच कह रहा हूँ, रो जी एच, अब प्लस में इसका भी तो निकालोगे दाब नीचे की ओर, ऐसे एक्स्ट्रा ऐड कर देना होता है, हमें कोई न्यूमेरिकल नहीं बनाना है। यहाँ पे समझ में आया कि पानी के नीचे जाओगे तो दाब, और तुम लोग धीरे धीरे upsc में इस समुद्र में नीचे गोता लगाते जा रहे हो, तो तुम्हारा दाब बढ़ रहा है घट रहा है तुम्हारे ऊपर, और यदि साथ साथ में जो भी दबाव बढ़ रहा है उसको निपटारण नहीं करोगे तो एक बार इतना दाब बढ़ जाएगा, या तो स्किप करके भागोगे और नहीं कुछ लोग सुसाइड भी करते हैं, अक्सर देखा होगा जो अभी सुन रहा है कहाँ पे, कोटा में, ये क्यों हो रहा है सुसाइडल टेंडेंसी? बिकॉज ऑफ वो स्टार्टिंग में घर वालों को नहीं बता रहे कि मेरे से नहीं होगा, और वो लगातार डूबते जा रहे हैं नीचे की ओर, भार बढ़ता जा रहा है, दबाव बढ़ता जा रहा है, और एक समय के बाद आप दाब सहन नहीं कर सकते, you are over pressurised and you are कर लिए, है ना। <laughs> तो hope you got my point, what exactly I am trying to make you understand, right? इतनी बात समझ में आ गई, आगे बढ़ जाऊँ? गुड। तो पानी के अंदर दाब बढ़ जाएगा, तो ये क्लियर है। तो what exactly the pressure is, rho g h, force per unit area. अभी तक सारा क्लियर है, पानी के अंदर पानी के बाहर। गुड, आगे बढ़ूं, डन। जो मैंने बताई, पहाड़ों पे हो हवा की मात्रा ज़्यादा या कम? कम। जैसे जैसे आओगे प्लेटूज पे और ज़्यादा हो जाएगी, प्लेन में और ज़्यादा, ओशन सरफेस पे। तो as you move from ocean surface towards mountain, तो pressure increases decreases, pressure decreases. इतना क्लियर है? सेम केस, डन। और पीछे सेम कहानी बता रहे हैं यहाँ पे, एक पहाड़ पे बैठा हुआ इंसान है और एक प्लेन पे बैठा हुआ है, किसके पास प्रेशर ज़्यादा है? वैसे भी पहाड़ों पे तब जाते हो जब तुम प्रेशर फ्री रहते हो ना, कोई काम वाम नहीं है, घर पे हो तो काम बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए कहते हैं आसमान छूना। जब आसमान छूओगे जीवन में सफलता, तो फिर प्रेशर ज़्यादा है कम? प्रेशर कम किसका? खाने का, घर वालों को सपोर्ट करने का, इज्जत का, सम्मान का। वो अलग बात है कि दूसरे तरह का ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा, and your blood will try to come out because external pressure is low. In that case you may bleed if you somehow not maintain your body, your health. Same कहानी, एरिया सेम सब में लिया हमने, पहाड़ों पे हवाएं कम तो दाब कम, जैसे जैसे ये हाइट बढ़ता जाएगा प्रेशर बढ़ता जाएगा। तो जो आपने अभी पढ़ा था, कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे, pressure is equal to rho g h, ये हाइट कहाँ से लिया जा रहा है? ट्रोपोपॉज से। जैसे हाइट बढ़ेगा प्रेशर घटेगा। क्यों? अगर तुम यहाँ से हाइट मेजर कर रहे हो, कहाँ से? यहाँ से ले रहे हो अगर, ठीक है, इतना क्लियर। दूसरी बात, डेंसिटी बढ़ेगा तो जैसे मान लो कि एक ऐसा बलून है जिसमें एक लीटर हवा आ सकती है, एक में हवा हमने भर दिया हीलियम और दूसरे में जो हमारा नीचे वाला भी हवा, हवा है ऑक्सीजन मान लो भर दिया, कौन भारी है, किसका प्रेशर ज़्यादा? सिंपल सी बात है। अब ये बताओ, ये क्लियर है सारा कुछ? तो जैसे जैसे हाइट बढ़ेगा, कहाँ से? ट्रोपोपॉज से, जहाँ तक हवाएँ हैं नीचे की ओर हाइट बढ़ती जाएगी, प्रेशर जैसे जैसे हवा का डेंसिटी बढ़ता जाएगा प्रेशर, और जैसे जैसे जी की वैल्यू बढ़ेगी वहाँ पे प्रेशर। इस हिसाब से फिर से आप बताना, इक्वेटर वर्सेस पोल, कहाँ पे वायुमंडलीय दबाव ज़्यादा होगा? प्रोसेसर स्लो है। चलो मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ ग्रेविटेशन के परिप्रेक्ष्य में, इसके ग्रेविटेशन जी की वैल्यू ज़्यादा कहाँ पे है, इक्वेटर पे या पोल पे? श्योर हो सब लोग? क्यों? क्योंकि वो चपटा है वहाँ पे, रेडियस उसका थोड़ा कम है। जितना ज़्यादा तुम सेंटर के करीब जाओगे उतना ही ज़्यादा क्या होगा, ग्रेविटी बढ़ेगा, और ग्रेविटी बढ़ेगा तो प्रेशर बढ़ेगा। और वैसे भी पोल पे हवाएँ ठंडी हैं या गर्म हैं, और ठंडी हवाएँ भारी होती हैं हल्की, तो प्रेशर ज़्यादा या कम, हर तरह का प्रेशर वहाँ पे। खाना मिलता है, नींद आती है प्रॉपर, धूप होता है प्रॉपर, पानी मिलता है पीने को प्रॉपर, प्रेशर वैसे भी हाई रहेगा। अगर कभी भूल जाओ तो वैसे ही प्रेशर याद रहेगा। Good, done. Air pressure clear है? Now measurement of air pressure, how do we measure the air pressure? Nanometer? तो तुम बताओ नैनोमीटर से क्या मेजर करेंगे? लेंथ, दूरी, लंबाई, डिस्टेंस, ठीक है। जैसे बहुत ही कम डिस्टेंस होता है, जैसे मान लो कोई एटम है, उसके में दो एटम के बीच में डिस्टेंस बहुत कम होगा, नैनोमीटर, फर्मी, पिको, फेमटो, इसमें मेजर करते हैं। और दो प्लेनेट के बीच में पार्सेक, लाइट ईयर, जैसा दूरी वैसा वो डेटा हमारे समझ में आए इसके लिए ऐसा रखते हैं, ठीक। ये डन हो, डन है इतना? तो बताओ प्रेशर मेजरमेंट कैसे करते हैं? एक तो हमारा होता है पास्कल, एक होता है, एक होता है बार, अभी पढ़ा हमने मिली बार में, और एक क्या होता है हमने अभी बताया था ना, force per unit area. Force का यूनिट क्या हुआ? न्यूटन पर यूनिट एरिया। तो न्यूटन पर यूनिट जो हमारा मीटर स्क्वायर होता है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। वापस देख लो यहाँ पे, गए तो फिर डंडे पड़ेंगे। प्रेशर इक्वल टू क्या होता है? Force per unit area. Force क्या होता है? न्यूटन। एरिया क्या होता है? मीटर स्क्वायर। कह सकते हैं कि न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इसी को सर्च किया था सबसे पहले पास्कल ने, दैट्स वाई उसने कहा कि इसको हम पास्कल बोलेंगे। क्या? पास्कल नहीं, क्या बोलेंगे? ठीक है, पास्कल। शॉर्ट फॉर्म में उसको ऐसे लिखते हैं, ठीक है। लेकिन ये पास्कल से हमें कहीं भी जब देखोगे मेजर करते हैं यूनिट हम लोग, तो हम लोग पास्कल में नहीं करते, किसमें करते हैं? मिली बार में करते हैं। तो हमें समझ में आए, जनरली हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, जहाँ तुम बैठे हो अभी, कितना प्रेशर है? यस, इन्होंने सही कहा, 1013 मिली बार, लगभग कितना? 1000 मिली बार होता है। डन, ध्यान रहेगा। अब जैसे जैसे पहाड़ों पे जाओगे बढ़ेगा घटेगा? घटेगा। कह सकते हैं इसको पास्कल बोलते हैं। इसी को हम यूनिट कन्वर्ट कर दे किसमें? बार में आ जाएगा। एक और है, कई बार तुमने सुना होगा M M H G, mercury, जब हम प्रेशर मेजर करते हैं तो तुम्हारा डॉक्टर बाजू में लपेट करके चेक करता है, वो क्या ऊपर उठता है? वो मरकरी होता है। तो उसकी हाइट कितनी ऊपर जा रही है उसको इससे कंपेयर कर लो, आइडिया लग जाएगा तुम्हारा जो ब्लड है तुम्हारे नर्व्स पे कितना प्रेशर जनरेट कर रहा है, फोर्स जनरेट कर रहा है, ओवरऑल दा मालूम चल जाएगा। ठीक है, आज करा के चेक करना कितना तुम्हारा ब्लड बी, ठीक है, इतना क्लियर है। तो this is what is the way we measure. अब आगे चल के जब मैं पूछूँगा ना, हेलो, आगे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछूँगा, जून का महीना है, अरेबियन सी है, बे ऑफ बंगाल है, कहाँ का एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होगा? दोनों ओशन है, हाइट तो सेम है, as per that pressure should be same, but there is other factors, there are other factors which will decide the amount of pressure. अभी बताऊँगा नहीं, पूछूँगा आगे चल के, याद रखना आपको आंसर करना पड़ेगा। फिर वो चीज़ें प्रेशर हम पढ़ क्यों रहे हैं, क्योंकि it is directly related with your rainfall, directly related with your cyclone, means various atmospheric phenomena, it is directly linked with your wind movement, high pressure to low pressure. तो चूंकि आपको क्लाइमेटोलॉजी के सारे फैक्टर्स पढ़ने हैं डिटेल में, that's why we are studying pressure. पढ़ लिया प्रेशर क्या है, हाइट के साथ कम होता रहता है, क्लियर है। मेजरमेंट किस में करते हैं हम लोग? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, उसको क्या बोलते हैं? पास्कल। उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं सीजीएस यूनिट में, उसको क्या बोलते हैं? बार, ठीक है। और उसको एक एम एम एच जी में भी करते हैं। तीनों का मैंने कंपैरिजन आपके पास दे रखा है, घर पे एक बार देख लेना। ऐसा ना कि upsc एग्जाम में पूछे तुम्हें पता ही नहीं है, तुमने सिर्फ पढ़ा है पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल या मिली बार, और एम एम एच जी आपका गायब हो जाए।
डन। कितनी हाइट, कितना एम एम ऊपर उठता है, कौन सा? मरकरी। तीनों का कंपैरिजन यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे देखो क्या लिखा है यहाँ पे, a pressure of 1000 milli bar is equal to weight of 1.53, लगभग कितना, 1 केजी किलोग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर। मतलब कि मान लो कि इसका एरिया कितना है, मान लिया अभी के लिए कि ये 1 स्क्वायर सेंटीमीटर है, ठीक है, बढ़ने वाला प्रेशर में कितना पानी है ये, 1 केजी के आसपास। इसके द्वारा पड़ने वाला जो प्रेशर है कितना होगा ये, 1000 मिली बार, और इसी को बोलते हैं 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या बोलते हैं? चलो इतना समझ में आ गया। आगे देखो थोड़ा सा इसको एम एम एच जी में, अगर 760 एम एम हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, it is equal to weight of column of mercury which is 76 centimetre. हमेशा पढ़े हो 76, उसको कन्वर्ट कर लो मीटर में तो 0.76, और एम एम में कन्वर्ट करोगे तो 760। तो तीनों ही मात्रा में ध्यान रहेगा आपको। These are the simply the what units to measure, measure pressure. और तुम्हारा जो एग्जाम का प्रेशर तुम्हारे ऊपर आता है उसको किस मेजर करते हैं, ये कल बताना। हाँ उसमें कुछ भी नहीं है। तो तीनों कंपेरिजन दिया है आपके स्टेट पीएससी में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे गए हैं, यूपीएससी पूछ सकता है। डन, मेजरमेंट हो गया। इसका आंसर कौन करेगा पहला? मान लो कि हवा बहुत ड्राई है, कूल है और प्लेजेंट है, ऐसे केसेस में जब बैरोमीटर ले जाओगे, बैरोमीटर रीडिंग हाई होता दिखेगा या लो होता दिखेगा? प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, अभी यूपीएससी ने नहीं पूछा। बताओ। प्रेशर मेजर करने के इंस्ट्रूमेंट को बैरोमीटर कहते हैं। बताएगा कितना मिली बार है या पास्कल है या एम एम एच जी है, कोई इशू नहीं। तो ये बताओ कि कहीं पे बहुत ही कंफर्टेबल फील कर रहे हो, प्लेजेंट है, हवा कैसा है, ड्राई है एंड कूल है। ड्राई एंड कूल कौन सा मौसम हुआ, गर्मी का कि ठंडे का? ड्राई एंड कूल, ड्राई कब होगा? जब उसकी क्षमता नहीं होगी। कब होता है वाटर होल्ड करने की? ठंड का मौसम, ठीक है। अब ठंड के मौसम में एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात करोगे, ज़्यादा होता है या कम? क्यों सब लोग? हवा की मात्रा ज़्यादा या कम? ज़्यादा। गर्म होगा तो क्या होगा, हवाएँ गर्म होगी ऊपर उड़ जाएँगी। हवा कम तो प्रेशर, हवा कम तो प्रेशर कम। कब? गर्मी के दिनों में। अब गर्म होगा ही नहीं हवा, ठंडी हवाएँ तो नीचे बैठी रहेंगी, तो प्रेशर ज़्यादा। तो बैरोमीटर रीडिंग, बैरोमीटर का रीडिंग मतलब ठंड में हाई बैरोमीटर, हाई प्रेशर, और गर्मी में, ये बात समझ में आई? तो इसका आंसर क्या होगा? राइजेस। दूसरा बताना, in general a rising barometer means, अगर बैरोमीटर रीडिंग बढ़ रही है इसका क्या मतलब होता है? वेदर इज वर्सनिंग और इम्प्रूविंग, वेदर अच्छा हो रहा है खराब हो रहा है?
हीट ज़्यादा होगा तो बैरोमीटर रीडिंग कम होगा कि बढ़ेगा? हवाएँ उड़ जाएंगी ऊपर, प्रेशर कम हो जाएगा। अब ये बता रहा है कि बैरोमीटर रीडिंग क्या हो रहा है यहाँ पे, in general rising barometer, barometer high हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, वो वर्सनिंग है इंप्रूविंग है? वर्सनिंग। चलो ऐसे देख लेते हैं, अगर बैरोमीटर रीडिंग बढ़ रहा है इसका मतलब कि हवाएं ठंडी हो रही हैं, गर्म हो रही हैं? ठंडी हो रही हैं। बात समझ में आई? और हवाएं ठंडी हो रही हैं बेहतर है या खराब है? खराब है। अच्छा, हवाएं बहुत गर्म हो जाए तो देखो इसने ऑलरेडी बोल रखा है इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, मतलब तुम मान के चलो कि एक नॉर्मल वेदर कंडीशन है। ऐसे केसेस में अगर वो डाउन जा रहा है इसका मतलब क्या है, ठंड का मौसम आ रहा है, ठीक है। और यदि मतलब हवाएं ठंडी हो रही हैं और यदि उसका मीटर क्या हो, लो हो जाए, मतलब हवाएं गर्म होकर ऊपर उठ रही हैं। जब कभी भी लो प्रेशर होता है तो हवाएं ऊपर जाती हैं, हवाएं ऊपर जाती हैं तो बारिश होती है कि नहीं? तो बताओ साइक्लोन कब होता है? प्रेशर बढ़ता है तब या घटता है तब? चक्रवात कब आता है? अभी नहीं पढ़े हो, अभी समझ लो, टेम्परेचर नहीं, गलत फंस जाओगे तुम। जब भी कहीं भी लो प्रेशर एरिया हो वहाँ पे आता है चक्रवात, तूफान। अभी के लिए जान लो, आगे बता दूंगा कैसे। क्या क्लियर है? जब कभी भी बैरोमीटर रीडिंग थोड़ा लो होना शुरू हो, इसका मतलब क्या है कि वहाँ का प्रेशर कम हो रहा है और मौसम खराब होने वाला है। क्लियर है? और जहाँ कहीं बढ़ रहा है मतलब बैरोमीटर रीडिंग बढ़ रही है मतलब नहीं, फिर से वही बात होगी रिपीट। बैरोमीटर रीडिंग बढ़ना मतलब ठंडा होना, मतलब प्रेशर हाई होना, मतलब क्लियर स्काई होना, बादल का ना बनना, नॉर्मल कंडीशन रहना, that is good for you, pleasant, first statement done. तीसरा बताना, in general falling barometer reading कम हो रहा है, मतलब बैरोमीटर रीडिंग कम होने का मतलब कि साइक्लोन आने वाला है, आंधी तूफान आने वाला है। मीन्स कहीं पे अचानक से देखो कि बैरोमीटर रीडिंग कम होने लगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो रहा है, इसका मतलब है कि आपके यहाँ पे कम है तो कहीं ज़्यादा होगा, तो वहाँ से हवाएं तेज़ी से आपकी ओर आएंगी, जितना ही कम उतनी तेज़ हवा, बड़ी आंधी कर लोगे। बात समझ में आई? तो if barometer reading is decreasing it means a storm is trying to come, अब आप अप्रोचिंग यू, आंधी आने वाली है। इतनी बात समझ में आई? अच्छा, इसका ठीक उल्टा कर दूं, छोड़ दो बैरोमीटर, मान लो ह्यूमिडिटी 99%, इसका मतलब what is approaching towards you, क्या तुम्हारा पीछा कर रही है, क्या आने वाला है? साइक्लोन छोड़ो, ह्यूमिडिटी की बात कर रहा हूँ, जलवाष्प की मात्रा 99% हो गया, बारिश आने वाली है। समझ में आ गई? अभी फिनिश किया था ना पढ़ के हमने, डन। तो ये लाइन क्लियर देखो तो, when atmospheric pressure drops, when atmospheric pressure drops suddenly what happens?
तूफान आने वाला है, साइक्लोन भी आ सकता है, चक्रवात। When atmosphere pressure remains steady, मतलब there will likely to no immediate change in weather. तो वेदर एंड क्लाइमेट जानते हो क्या होता है ऑलरेडी। वेदर में चेंजेस कब किसमें आते हैं? प्रेशर में बदलाव आते ही। प्रेशर में बदलाव होगा तो हवाओं का स्पीड बदल जाएगा, हवा की स्पीड बदलेगी तो उससे रिलेटेड सारे इवेंट्स होंगे, बिकॉज विंड मूवमेंट पे डिपेंड करता है हमारा साइक्लोन, हवा का तेज़ बहना, कम बहना, बारिश होना, आपको अच्छा फील होना, बुरा फील होना। जब हवा बिल्कुल स्टडी हो जाती है कई बार गर्मी के दिनों में, एक्सट्रीम गर्मी है, ऐसे केस में क्या होता है, यू एक्सपेक्ट कि थोड़ी सी हवा तो बहे, नहीं तो क्या करते हो, आर्टिफिशियल मीन्स ऑफ, और उससे बेहतर क्या है, सीलिंग फैन, उससे बेहतर क्या है, कूलर, और उससे बेहतर क्या है। वैसे ही जब upsc के प्रिपरेशन कर रहे हो ना, अगर तुम्हारी पढ़ाई स्टडी हो जाए तो हालत ख़राब हो जाएगी, मतलब रुक जाए, बदलाव चाहिए। हमारे पास ऑप्शन कौन कौन सा है? ऑप्शन एक तो है हाथ से ऐसे ऐसे हवा पाना, मतलब थोड़ा बहुत ऐसे ही पढ़ते रहना, जहाँ तहाँ से कुछ, कभी यूट्यूब से पढ़ लिया, कहीं कुछ पढ़ लिया। उससे बेहतर है थोड़ा सा एनसीईआरटी पढ़ लिया, अच्छे स्टैंडर्ड बुक पढ़ लिया, क्लास टीचर का नोट पढ़ लिया, मतलब सीलिंग फैन लगा लिया तुमने या फिर कूलर लगा लिया, और बढ़िया से रिवीजन करके प्रैक्टिस करते हुए प्रीवियस क्वेश्चन mains पीटी का सॉल्व करते हुए, मतलब एसी लगा लिया। देख लो तुम कौन सा लगा रहे हो, तुम्हारे हाथ में है। एसी लगाना है या हाथ से पंखा हिलाना, हिलाना है? पेड़ लगाने का मतलब होता है हैबिट डेवलप कर लो जो सही है, बच जाओगे। तो आंसर इज हियर, जो आपका वहाँ पे खाली स्थान था, fill in the blanks with clear. आगे बढ़ो, किसका आंसर क्यों बता दूँ, घूमता रहेगा ना। अभी मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, बता चुका हूँ, तुम आंसर करो, बता चुका हूँ, हाँ बता चुका हूँ, बताओ ये क्या है, ये क्या है, पेनिनसुलर वाला पार्ट। यहाँ पे कौन सा है इसका, समथिंग लाइक दिस, और यहाँ पे क्या है, कौन बड़ा है, लैटिट्यूड लगभग सेम, सनलाइट सेम, ये पानी छोटा और एरिया, और ये बड़ा एरिया, ज़्यादा गर्म कौन होगा, बड़ा ज़्यादा गर्म होगा, हीट एरिया कम है और लैंड एंड वाटर कॉन्ट्रास्ट क्या है, ज़्यादा है, तो ये ज़्यादा गर्म होता है ना लैंड, तो इसकी हीट एनर्जी ट्रांसफर होगी थोड़ी सी सबकी, और एरिया छोटा है, ज़्यादा गर्म हो जाएगा ये। ज़्यादा गर्म होने से हवाएँ ज़्यादा ऊपर जाएंगी, कम जाएंगी, ज़्यादा ऊपर की ओर जाएंगी, ज़्यादा ऊपर जाएंगे तो लो प्रेशर ज़्यादा या कम, और साइक्लोन उसी से होता है जहाँ पे प्रेशर लो होता है। तो साइक्लोनिक कंडीशन कहाँ होगा? इसीलिए हमेशा सुना होगा ये उड़ीसा कोस्ट, आंध्र प्रदेश कोस्ट, केरला बहुत रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में सुना होगा। समझ में आई डिटेल? और बाद में ये एरिया के हम प्रेशर की बात कर रहे हैं क्या? हमने क्या बात किया? प्रेशर जो कम होगा सिर्फ एरिया पे डिपेंड, इसके इस केस में किस पे डिपेंड कर रहा है? हवा कितनी है और कितनी नहीं है। ये क्लियर है? तो यहाँ पे गर्म हो गया तो हवाएँ ऊपर उठ गई, तो प्रेशर लो। इसका कंपेरिजन में इसका टेम्परेचर थोड़ा कम है, यहाँ पे स्टेबल कंडीशन बना है, लो प्रेशर नहीं होगा तो साइक्लोन नहीं आएगा। यहाँ पे साइक्लोन आएगा, चालू आएगा नहीं, जब एक्सट्रीम केस में टेम्परेचर यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगा। कब ज़्यादा होता है? कब ज़्यादा होता है? गर्मी के दिनों में, प्री मानसून के टाइम में। एक्सट्रीम कंडीशन जैसे जून का महीना, जेठ जिसको बोलते हैं, कब आता है साइक्लोन? तभी आता है। बात समझ में आई? बाकी डिटेल साइक्लोन पढ़ेंगे तो, अभी क्यों जा रहे हो उधर? तुम लोग आगे का पूछते रहते हो। मैंने पूछा था कि बाद में पूछूँगा, तुम्हें बताना होगा, ये कहा था, ये नहीं कहा था तुम बताओ अभी। मेरा काम है तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन डाल देना, ऐसा ना कि तुम घर पे जा करके सो कुछ और सपने देखो। तुम्हारे दिमाग में आए कि सर ने जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर क्या होगा। I want to keep your mind busy, थोड़ा यूज हो जाए, अनयूज ना रहे। हिंदी में भी है। आगे बढ़ जाऊँ? समझ में आ भी रही कि बस यूँ ही आगे बढ़ता रहूँ मैं? डेटा याद रखना जरूरी नहीं है, बट एक समझ होनी चाहिए कि जनरली कितना होता है। उसके लिए यहाँ पे आपका डेटा दिया हुआ है थोड़ा सा, जैसे सी लेवल पे कितना होता है 1013, टेम्परेचर कितना होता है on an average the temperature of the earth is 15 degree Celsius. तो ओशन का सरफेस लगभग कितना होता है 15.2 के आसपास average. Maximum temperature of ocean, guess नहीं करना है, मैक्सिमम टेम्परेचर होता है 29। कहाँ पे होगा? इक्वेटर के पास। जैसे जैसे दूर जाओगे टेम्परेचर कम होता जाएगा। डन। देखो तो सी लेवल पे कितना है 1013, अप्रॉक्स याद रहेगा। एक जीबी से कम है, ज़्यादा है? एक जीबी ज़्यादा है। डेटा कंपेरिजन याद करने के लिए 1024 होता है ना वो, एक जीबी में कितने होते हैं एम बी? 1024, थोड़ा सा कम है, रिलेट कर लो याद रहेगा। 1013 याद नहीं आएगा तो 13 पता है ना, बहुत ख़राब होता है। World wide 13 number is considered हॉरोस्कोप के हिसाब से सबसे खराब माना जाता है दुनिया में। तुम कोई भी बहुत बड़े सेक्टर में जाओगे, थर्टी नंबर कॉलोनी नहीं होती, थर्टी नंबर फ्लैट कोई जल्दी नहीं खरीदता। वाजपेयी की सरकार तेरह से गिरी थी। और दुनिया में कई सारे बैड हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए जिनका कनेक्शन कहीं ना कहीं वन थ्री से है। मान्यताओं पे है, तुम मानो या ना मानो, लेकिन world wide it is considered as a curse number, श्राप, श्रापित है ये। क्या हुआ? जलियांवाला बाग थर्टीन, कई सारे घटनाएं घटी थी। मैंने कहा था आपको कि temperature, pressure, atmospheric, ocean surface पे कितना होगा? रो जी एच। कहीं भी जाओगे रो जी एच, एच कहाँ से मेजर करते हैं? ट्रोपोपॉज, राइट। अब पानी के अंदर चले गए, प्रेशर बढ़ेगा घटेगा? स्कूबा डाइविंग करोगे तो उस वक्त प्रेशर ज़्यादा या कम? अच्छा, मान लो पानी के अंदर धरती फाड़ के अंदर घुस जाओ, प्रेशर बढ़ेगा घटेगा? हमने पढ़ा था इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ में, as we go deep within the earth surface towards the centre, temperature and pressure increases, density increases. Same concept यहाँ भी। तो ऐसे केसेस में आ जाए क्वेश्चन, पानी के सरफेस पे रो जी एच, उसके नीचे तो रो जी एच तो होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, साथ में जो हमारा रो जी एच ऑफ वाटर भी लोगे, वाटर का डेंसिटी, वहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स, और कितना हाइट तक नीचे गए हो, जितना हाइट नीचे जाते जाओगे हमेशा टॉप से मेजर करते हैं, उतना ही प्रेशर बढ़ता जाएगा। याद रखना यहाँ पे हाइट हमेशा टॉप से मेजर करते हैं, टॉप टू बॉटम। डन। क्या आवाज़ नहीं आई? Atmospheric pressure, ATM, atmospheric short form, पैसे नहीं था। फिर रुको, क्या होता है फुल फॉर्म एटीएम का? Right now your father is the same, right now for you ATM is your father, respect. ये बताओ, देखो ध्यान से, ये जीरो हाइट, जीरो के आसपास कितना है यहाँ पे देखो, ये क्या दिखा रहा है इधर, अल्टीट्यूड, उल्टा इसने कर, इधर करना चाहिए था प्रेशर। चलो अल्टीट्यूड जैसे जैसे बढ़ता जाएगा ऊपर की ओर, देखो यहाँ पे जीरो है तो कितना है लगभग एक हज़ार मिली बार, और सरफेस पे कितना है? अब जैसे जैसे और सरफेस से ऊपर की ओर जाओगे हाइट बढ़ेगा, मतलब ये हाइट ध्यान से देखो, यहाँ से जीरो से पाँच मीटर, दस मीटर एंड सो ऑन आगे बढ़ते जाओगे, प्रेशर कम होता जाएगा। ये बताने की कोशिश किया है। तो रिलेशन हाइट के साथ में प्रेशर का डायरेक्ट है या इनवर्स है? कहाँ से? और सरफेस से लोगे तो, और ट्रोपोपॉज से लोगे तो डायरेक्ट है। तो रो जी एच लिखते हो, कहाँ से लिखते हो? डन। कोई क्वेश्चन पूछ दे तुमसे, अगला मैं पूछ दूं, अगर यहाँ से तुम चले जाओ कहाँ पे, माउंट एवरेस्ट, तो वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होगा, कितना कम होगा?
सब कुछ मैं ही बताऊं, ये आपके लिए होमवर्क है कि लगभग आठ किलोमीटर की ऊंचाई पे जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना कम हो जाएगा। तो इसमें देख के बताओ कितना हाइट तक है हम लोग, मात्र ये फीट में है। Pressure gradient graph, it is not going to give you the picture, just feet में है। हंड्रेड से कम, और नीचे कितना है वन थाउजेंड। अच्छा, वन थर्ड से कम होगा कि नहीं? वन थर्ड से कम होगा। तो यू विल फील ईजी और अनईजी। क्यों? प्रेशर कम होगा तो क्या होगा? तुम्हारा ब्लड प्रेशर ज़्यादा है। ऐसे केसेस में जब तुम्हारा बीपी हाई होता है यहाँ नीचे, तो तुम्हारे मुंह से बहुत अच्छे शब्द निकलते हैं, नहीं निकलते हैं? देखो ये राजयोग करके बैठा हुआ है, इसके नहीं निकलते हैं। तो as you go up pressure decrease, तुम्हारा बॉडी का प्रेशर हाई हो जाएगा, और हाई प्रेशर में तुम गुस्से में आ जाते हो। अलग बात है कि वहाँ का टेम्परेचर कम है, वहाँ का टेम्परेचर कम है तो थोड़ा बैलेंस कर देता है ना। तो गर्मी के दिनों में ज़्यादा गुस्सा आता है, ठंड के दिनों में थोड़ा फिर गुस्सा देखना हो तो रजाई में फेंक दो एक लीटर पानी, एक बाल्टी पानी फेंक दो, फिर गुस्सा देख सकते हो। तो जब हम पृथ्वी की बात करेंगे तो अलग-अलग प्लेसेस पे प्रेशर अलग-अलग होगा। जहाँ कहीं भी हवा की मात्रा same, height same from the troposphere, tropopause, वहाँ प्रेशर सेम, हाइट बढ़ेगा तो प्रेशर कम, घटेगा तो। अगर पृथ्वी पे हर एक उस पॉइंट को हम आपस में एक लाइन के थ्रू मिला दें मैप बना करके, जहाँ पे प्रेशर सेम है उसे क्या बोलेंगे? समदाब, समान दाब रेखाएं कह सकते हैं। तो आइसोबार्स के थ्रू हम लोग पृथ्वी पे सारे समान प्रेशर वाले प्लेसेस को मैच कर देते हैं। जैसे कि हम लोग आइसोथर्म में पढ़ा था समताप रेखाएं में, वहाँ पे समताप रेखाएं ड्रॉ करने के लिए मानचित्र पे हमने हाइट को इग्नोर किया था या नहीं? हाइट को, अल्टीट्यूड को इग्नोर किया था हमने। क्यों किया था? क्योंकि जैसे मान लो माउंट एवरेस्ट आ गया बीच में, समुद्र है, फिर प्लेन, फिर प्लेटू, फिर अब ऐसे केस में वहाँ का temperature minus forty five, minus eighty, मान लो minus forty five, minus thirty degree Celsius, सही, इतना ही आसपास थर्टी सेवन के आसपास में है, थर्टी एट के आसपास। वहीं बगल में क्या है, टेम्परेचर कहीं पे है थर्टी एट डिग्री सेल्सियस या फोर्टी डिग्री सेल्सियस, एक माइनस फोर्टी है, दूसरा plus forty. Can you draw a line? नहीं कर सकते हैं, बहुत अजीब सा हो जाएगा। तो हम लोग एक पृथ्वी पे दिखाने के लिए कि सी लेवल पे रिड्यूस कर देते हैं उसको, कि ओशन के सरफेस पे ले आते हैं और देखते हैं घटा के कि वहाँ पे कितना उसका टेम्परेचर होगा। Because we know every one kilometre पे साढ़े छः डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम हो, हो जाता है। तो हम लोग एवरेस्ट की हाइट को ले आते हैं कहाँ पे, ओशन सरफेस तक, लगभग आठ किलोमीटर है, उसको कम कर दोगे तो सिक्स पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो उतना कम, फिर उसको लेते हैं कि वहाँ का प्रेशर, वहाँ का टेम्परेचर उतना है। ठीक सेम रिपीट करते हैं किस केस में, एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करते हैं, तब भी कौन मेजर नहीं, समदाब रेखाएं की बात करते हैं जिसको बोलते हैं आइसो बार, जिससे कि आपको एक समझ में आए कि इक्वेटर के आसपास कितना होता है प्रेशर और पोल की तरफ जाते हो तो कितना होता है। ये बात समझ में आई? इसी के बारे में बात किया इसने। कंफ्यूज हो रहा है, कंफ्यूजन हो रहा है? हाँ बोलो। हाँ नहीं, हम लोगों ने बताया था कि जो आइसोथर्म्स पढ़ा था हमने, समताप रेखाएं, समताप रेखाएं कौन से महीने में सबसे ज़्यादा वेरी करती हैं, जनवरी या जुलाई। तो पूरी दुनिया में देखा जाता है तो दोनों को जब कंपेयर करते हो तो तुम्हें साफ साफ विजिबल दिखता है कि किस में ज़्यादा है किसमें कम है। किसमें था? दो दिन क्लास के पहले आज क्वेश्चन, ये हिंदी में भी है वितरण, डन। तो आइसोबार जो लाइन होते हैं, they will follow exactly the isotherm? No, not necessarily. This case you can also find कि कोई एक ऐसा पॉइंट है जैसे मान लो यहाँ पे है बहुत ही लो प्रेशर, मान लिया हमने 500 मिली बार, ठीक है, इसके चारों तरफ मान लिया हमने 800 मिली बार हो, इसके चारों तरफ हो सकता है कि 1000 मिली बार हो। ऐसे केसेस में हवा यहाँ आएगी, ये इधर आने की कोशिश करेगी। आगे पढ़ेंगे और अर्थ के रोटेशन की वजह से सीधी नहीं आ पाती, लगती है घूमने, और क्या होता है, साइक्लोन आता है। तो ऐसे केसेस में आप देखोगे कोई ऐसा पॉइंट है जहाँ पे काफ़ी कम दाब है, लो प्रेशर है, और चारों तरफ क्या है, हाई प्रेशर। का उल्टा भी हो सकता है, बीच में क्या हो, हाई प्रेशर, चारों तरफ लो प्रेशर। तो बीच में हाई हो चारों तरफ लो हो तो हवाएं दूर जाएंगी, और बीच में लो ज़्यादा साइड में होगा तो पास आएंगी। इतनी बात समझ में आई? क्या बताना, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन में आई क्या है, insolation, heating, cooling and radiations are factors for the diurnal change in the air pressure. सही है क्या? ये वाला देखो तो वायु दाब में दैनिक परिवर्तन के लिए सूर्य ताप, तापन, शीतलन, विकिरण, ये सब कारक हैं। बता दो क्यों है सूर्य ताप या तापन? हवाएं गर्म हो जाएंगी, ऊपर उठ जाएंगी तो दाब, ये क्लियर है कि वेयर एवर टेम्परेचर हाई होता है वहाँ पे दाब, इसलिए वहाँ पे बनास फट जाते हैं, नॉस्ट्रल्स ब्रेक कर जाते हैं, नाक से खून आना शुरू हो जाता है, गर्मी एक्सट्रीम होगा तो। दूसरा बताना शीतलन।
ठंडी हवाएं होंगी तो हवाएं कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी, संघनित हो जाएंगी, दाब बढ़ जाएगा। तो ठंड के दिनों में दाब ज़्यादा होता है या कम? ये क्लियर है? इसलिए दब जाते हो ऐसे। अच्छा, विकिरण के कारण, विकिरण, हायर सोलर एनर्जी रेडिएशन, ऐसे केस में क्या होगा? तो मान लो तुम बहुत ठंड है, दाब ज़्यादा है, तुम बिल्कुल दब गए हो, हीट लगा दे रूम में, फिर ऐसे हो जाओगे, दाब कम हो जाएगा, दाब कम हो जाएगा। उसका रिलेशन उससे नहीं था, उसका रिलेशन था सरफेस एरिया कम करने और ज़्यादा करने से। कंफ्यूज मत होना। इसी पे क्वेश्चन आता है, गाड़ी का जो कार्बोरेटर होता है, कूलिंग पार्ट का शेप वैसा क्यों होता है? जिसने नहीं देखा है, मैंने पहले बोला था, एक बार जा कर के देख लो कैसा होता है, नहीं तो यूट्यूब पे देख लो, कम से कम समझ में आ जाएगा प्रैक्टिकल एप्लीकेशन। सेकेंड लाइन बताना क्या है यहाँ पे, in the tropical region, wait, in the tropical region annual variation in the atmospheric pressure is larger than the other part of the world. Right है रॉन्ग है? ये वाले पढ़ लो। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं, मतलब 23 and half north to 23 and half south, जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, ऐसे केसेस में वहाँ पे जो वायु दाब में परिवर्तन ज़्यादा होता है या कम? जैसे पोल पे जाओगे तो वहाँ पे लगातार क्या है, ठंडा है, ठंडा ही हमेशा रहता है ना, लेकिन इक्वेटर के आसपास में ट्रॉपिकल रीजन में मौसम बदलते रहते हैं, तो वायु दाब बदलता रहता है। तो ज़्यादा बदलाव कहाँ होगा? जब तक तुम पीटी का तैयारी कर रहे हो, mains वेंस नहीं लिखे हो, तो फ्लक्चुएशन मतलब तुम इक्वेटर की तरफ हो। जब पीटी क्रॉस कर लेते हो एक दो बार, mains लिख लेते हो, तो कहाँ जाते हो? पोल की तरफ। तुम्हें सब कुछ पता है कितना दबाव है, क्या करना, स्पष्ट रहता है। तो ज़्यादा टर्बुलेंस कहाँ होगा? इक्वेटर के आसपास। जल्दी से पीटी क्रैक करो, थोड़ा कम आओ तो हम भी ज़्यादा बेहतर बता पाएँ, हमें मौका मिलेगा और डीप पढ़ाने का, हालांकि मैं कोई कसर छोड़ता नहीं। डन है? लाइन बताना, जनरली हाई प्रेशर एरिया कहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं? ड्यूरिंग कोल्ड सीजन या पोलर रीजन। इतना क्लियर है? इसका नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है? क्यों हाई, हाई प्रेशर में तुम्हारे अंदर हवाएं नहीं जाएंगी? तुम कहो कि जो भी पॉल्यूटेंट्स हैं हवा में, जो प्रदूषण है, वो जब हवा ऊपर नहीं जाएगा उनमें वो बने रहेंगे नीचे, और जब तुम सांस लोगे तुम्हारे अंदर और हमारी तबीयत खराब हो जाएगी। इसीलिए एयर पोल्यूशन तुमसे कोई पूछे ए क्यू आई ठंडा वर्सेस गर्मी दिल्ली में कब ज़्यादा होता है? ज़्यादा होता है, और बीमारियां उसी वक्त ज़्यादा होती हैं ब्रीदिंग से रिलेटेड। डन है इतना?
राइस की खेती कब होती है? कटता कब है वो? स्टेबल स्टेबल बर्निंग कब होती है? और उसके जो डस्ट होते हैं कहाँ रहता है? नीचे। हाई प्रेशर है तो ब्रीदिंग लोगे, P M two point five, P M ten सब कहाँ गया? और बीमारी, इसीलिए मॉर्निंग में सुबह सुबह उठ के बाहर टहलना चाहिए, दिल्ली छोड़ के, दिल्ली को छोड़ करके। क्यों? Wherever the higher pressure regions are there at the same time so many air pollutants are there, in that case you should just try to remain indoor, inside ही रहो, बाहर मत लो, आप ज़्यादा बाहर निकल जाओगे फिर कुछ दिनों में। समझ में आ गया? समझ में आ गया, क्लियर है? तो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन की हम जो बात कर रहे थे पृथ्वी पे, इक्वेटर से पोल की तरफ जाओगे वेरिएशन ज़्यादा या कम? इक्वेटर से पोल की तरफ जाओगे तो वायु दाब में वेरिएशन ज़्यादा या कम? वेरिएशन कम, सबसे अधिक कहाँ? इक्वेटर के पास। क्लियर है? आओ देख लो तब क्या दिखा रहा है जो लाइन्स हैं। देखो जहाँ कहीं भी एल लिखा हुआ है, एल मतलब लो प्रेशर, जहाँ कहीं भी एच है वो हाई प्रेशर। तो जहाँ पे भी लो प्रेशर होगा वहाँ बारिश ज़्यादा, हवाएँ ऊपर उठेंगी तो बादल ज़्यादा, बारिश ज़्यादा, साइक्लोन भी ज़्यादा। तो जिसको कहते हैं वेदर कंडीशन ख़राब होना, कहाँ पे होगा? Low pressure. So when barometer reading is falling it means weather is going to worsen. Clear है? क्लाउडी स्काई, बारिश, आंधी, तूफान कहाँ पे? ये क्लियर हो गया। जहाँ कहीं भी हाई है वहाँ पे नॉर्मल कंडीशन बना रहेगा। अब ये सब जो समझ में आ रही है, हम लोग वही पढ़ने जा रहे हैं कि वर्ल्ड में कहाँ पे हाई प्रेशर है, कहाँ पे आ जाएगा। आगे बढ़ जाऊँ? हाँ हाँ, वेट, यहाँ पे जो थोड़ा सा लो प्रेशर बता रहा है ये एग्जैक्टली, ये यहाँ से कौन सा है? यहाँ पे रेड वाला क्या है ये? What is showing red वाला? I T C है, ठीक है। और हमारा ये क्या है? टेम्परेचर सबसे ज़्यादा, जब यहाँ से समुद्री धाराएँ आती हैं, गर्म या ठंडी जो भी आएंगी सब कैसा होगा? इक्वेटर पे गर्म, आके कोलाइड किया, ऊपर की ओर जाएगा, क्या बोलते हैं इसको? Gulf stream. ये ऊपर वाला जो इधर आ रहा होता है वो एक हिस्सा इधर निकल जाता है, तो गर्म पानी है तो हवाएं ऊपर उठेंगी, उसकी वजह से वहाँ पे क्या बनेगा? Low pressure. तो कॉम्परेटिवली लो प्रेशर यहाँ बनता है। जरूरी नहीं कि हर मौसम में रहे, डिपेंड करता है, will see in detail later on. एक आइडिया समझ में आया? ठीक है, अगला ये कब का है? जुलाई का। ये कब का था? जनवरी का। अब देखो तो सेम है या बदल गया?
जुलाई के महीने में ऊपर में क्या हो गया अब, गर्मी ज़्यादा, नीचे में ठंडी ज़्यादा। तो देखो हाई प्रेशर कहाँ पे है सब, ठंड में हाई प्रेशर। वापस देखो उल्टा, ये कौन सा है, जनवरी, नीचे में क्या होगा, गर्मी ज़्यादा, तो प्रेशर थोड़ा देखो इससे दूर हो जाएगा। देखो डिस्टेंस है इसका इक्वेटर से, इस केस में देखो तो डिस्टेंस कम हो गया ना, क्यों कम हुआ समझ में आ गया। और हमने ये भी डिस्कस किया था कि जब समताप रेखाएँ के बीच में डिफरेंस ज़्यादा, इसका मतलब वेदर कैसा, स्टेबल। जब डिफरेंस कम मतलब वेदर ख़राब है, लगातार बारिश होगा, तूफान होगा, आंधी एंड सो ऑन। ज़्यादा डिस्टेंस कहाँ होता है, नॉर्थ में या साउथ में? नॉर्थ में डिस्टेंस कम होगा, वेदर चेंजेस ज़्यादा होंगे क्योंकि यूनिफॉर्मिटी नहीं है, लैंड वाटर कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है। सबको समझ में आ रही है, मैं प्रवचन कर रहा हूँ। The most important part, tell me the different factors. अगर ये समझ में नहीं आएगा तो पूरी क्लाइमेटोलॉजी जीरो, और ये समझ में आ गया तो मैं अभी गारंटी देता हूँ, जाना UPSC क्लाइमेटोलॉजी का क्वेश्चन निकालना सिर्फ इस क्लास करने के बाद, you can solve more than sixty percent question topic को। अब बताओ कौन कौन से फैक्टर हैं जिस पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिपेंड करता है। चलो बताओ। पहला मैंने कहा लैटिट्यूड, प्रेशर की बात कर रहा हूँ मैं। जैसे जैसे इक्वेटर से दूर जाओगे प्रेशर बढ़ेगा घटेगा, हवाएं का ऊपर उठना कम होगा। मोटे तौर पे कह सकते हो कि बढ़ेगा, कि पोल पे सबसे ज़्यादा प्रेशर, इक्वेटर पे कम। मान लिया तुम्हारी बातों को कि अगर सिर्फ टेम्परेचर का यही अगर पैटर्न है, क्लियर। हाइट के अनुसार as you go up, clear है। जैसे अगर मैं प्रेशर और अल्टीट्यूड की रिलेशन बताऊं, रिवर्स या direct, as you go up हवा कम, दबाव कम, ये भी क्लियर है। अगर अर्थ का जो रोटेशन है रोटेट ना करे और रोटेट करे, दो केस लो, अर्थ रोटेट कर रहा है तो प्रेशर ज़्यादा या कम, और ना करे तो प्रेशर ज़्यादा या कम, दोनों में संतुलन रहेगा एकदम क्लियर है।
मोटे तौर पे देखोगे तो संतुलित है, लेकिन थोड़ा डिटेल एनालिसिस करेंगे तो देखेंगे उसमें फ़र्क पड़ जाता है। जैसे ध्यान देना, तो ये पृथ्वी है और ये क्या है, इक्वेटर है। रफ्तार कितनी, अगर कोई पॉइंट यहाँ पे खड़ा हो चौबीस घंटे लगेंगे उसको वापस यहाँ आने में, और कोई बंदा यहाँ खड़ा हो तो थोड़ा सा कम लगेगा। आपसे बता थोड़ा नॉलेज बताया था, अगर तुमने मान लो ये किचन है, वहाँ पे एग्जॉस्ट फैन लगा दूँ मैं, ऑन करोगे सर कि हमारे बाहर जाएंगे अंदर आएंगे, कि बाहर का प्रेशर कम होना चाहिए, अंदर का ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन ऐसे तो बराबर है, अंदर के हमें बाहर तो जाएंगे नहीं। हमारे किचन में तुमने खाना बनाया, ऐसा तो है नहीं कि बहुत प्रेशर हाई हो गया, बाहर भेजना है तो आर्टिफिशियली क्या करना पड़ेगा, कहीं एक पॉइंट पे प्रेशर लो करना पड़ेगा। और हम जानते हैं जहाँ कहीं भी प्रेशर मतलब स्पीड ज़्यादा होता है वहाँ प्रेशर कम हो जाता है। तो तुम्हारी पढ़ाई बढ़ा दो स्पीड की, एग्ज़ाम का प्रेशर कम हो जाएगा। जहाँ कहीं भी स्पीड ज़्यादा होता है वहाँ प्रेशर कम होता है। जैसे ही वहाँ का स्पीड बढ़ा दिया तुमने, वहाँ पे दाब क्या हो गया, कम। ऐसे केसेस में जो रूम का हवा है कहाँ जाएगा, तब ऐसे केसेस में अगर वहाँ पे तुमने स्पीड बढ़ा दी, वहाँ का स्पीड बढ़ेगा तो क्या होगा, प्रेशर कम, हवाएं कहाँ जाएंगी। का मतलब अर्थ सरफेस पे देखा जाए जो बंदा खड़ा है इसकी स्पीड ज़्यादा या कम, ज़्यादा है, प्रेशर इसलिए हमेशा इक्वेटर पे लो प्रेशर होता है, राइट और wrong? Always low pressure, low equatorial pressure. कुछ तो रेखा क्षेत्र पे हमेशा कम दाब वाला क्षेत्र है ना, एक कारण ये भी है। प्रॉब्लम है कि ये सब बातें किताब में नहीं लिखी, वहाँ पे सिर्फ टेम्परेचर के अनुसार लिखी हुई है, बता नहीं रहा हूँ। तो वैसे ही पता है कि अर्थ के सेंटर, यहाँ पे बात करूँ इक्वेटर पे, तो सनलाइट ज़्यादा, सबसे ज़्यादा गर्मी, जब गर्मी ज़्यादा तो हवाएं गर्म ज़्यादा, हवाएं ऊपर उठेगी ज़्यादा, प्रेशर दाब कम हो जाएगा। बात समझ में? वो तो हर जगह लिखा हुआ है, लेकिन स्पीड वाला फैक्टर है कि नहीं? तो इवोपरेशन ज़्यादा या कम? इवोपरेशन पे आने से पहले बताना फिर से वापस, जहाँ पे स्पीड ज़्यादा तो प्रेशर कम। ऐसी तरह से हम पोल की तरफ जाते हैं, स्पीड सबसे कम, जहाँ पे जीरो, बिल्कुल 90 डिग्री पे जाओगे तो बंदा वहाँ खड़ा है, चौबीस घंटे में वही है वो। और जैसे जैसे पृथ्वी पे नीचे यहाँ आओगे तो घूम के आना पड़ेगा इसको वहाँ, यहाँ पे कितना घूमना पड़ेगा, कितना घूमना पड़ेगा, चौबीस घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो, forty thousand seventy five kilometre. कितना है, forty thousand seventy five kilometre. कितने घंटे में कितना स्पीड हो गया, सोलह सौ सत्तर किलोमीटर पर आवर। कितना? Sixteen hundred and seventy kilometre per hour. जैसे जैसे ऊपर जाओगे कम होता जाएगा। यहाँ पे कितना है? जीरो। ऐसे केसेस में जैसे जैसे पोल की तरफ जाएंगे रफ्तार कम होगा तो प्रेशर बढ़ेगा, रफ्तार बढ़ेगा तो प्रेशर क्लियर है। जैसे तुम जितनी तेज़ कार चलाओगे खिड़की खोल करके, फूल ज़्यादा अंदर आएगा या कम? नहीं। ऑटो में बैठे हो कभी पीछे देखा है पूरा नाक कान मुंह बड पूरे बॉडी पे धूल बैठ जाता है, तो बाहर था तुम्हारे अंदर कैसे आ गया? ऑटो तेज चलेगी, अंदर का स्पीड ज़्यादा तो प्रेशर हो गया कम, तो बाहर का प्रेशर ज़्यादा, डस्ट कहाँ आएगा? अंदर। सबसे बेस्ट एग्जांपल, जाना घर पे आराम से मिट्टी इकट्ठा करना, जोर से फूकना अपने मुंह से, हटाने के लिए साफ करना, देखना तुम्हारे अंदर आ जाएंगे डस्ट पार्टिकल। क्यों आते हैं अंदर माउथ के अंदर? बिकॉज अंदर का स्पीड ज़्यादा तो प्रेशर, डस्ट कहाँ जाएंगे? क्लियर है? इसके अलावा झड़ने से हो रहा है, तुम कहाँ इतना परेशान। चलो फैन की बात कर रही है, खिड़की खोल दो, हमारे पड़ोसी खाना बनाने लगे चूल्हे पे, का धुआं ज़्यादा आएगा या कम आएगा? स्पीड ज़्यादा, प्रेशर कम, ज़्यादा धुआं अंदर आ जाएगा। और नहीं करोगे ऑन, जैसा बहुत कम आएगा, नॉर्मल आएगा। ये बात समझ में आई? Hope it's clear. Same जब तुम प्लेटफॉर्म पे खड़े हो, ट्रेन तेज़ी से गुजरती है तो कहते हैं पास में मत रहो, अपनी ओर खींच लेगा। क्यों? ट्रेन तेज़ी से क्रॉस करेगी सामने, स्पीड ज़्यादा, प्रेशर कम, पीछे का एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा, तो हवाएं कहाँ बहती हैं? हाई प्रेशर टू, और तुम बीच में आओगे तुम्हें कहाँ ले जाएगी? बात समझ में आ गई? चलो मान लो एक और, मैं तुम गए सेल्फी पॉइंट पहाड़ों के ऊपर, ठीक है, जहाँ तक ज़मीन है वो अनइवन होगा, उबड़ खाबड़ होगा, वहाँ पे हवाओं में रिस्ट्रिक्शन होगा, इतनी तेज़ हवा नहीं बह, नहीं बह पाएगी, लेकिन खाई वाले क्षेत्र में हवा तेज़ी से बढ़ेगी। ऐसे कि आराम से सेल्फी ले वैसे, और ऐसे थोड़ा सा अनबैलेंस नहीं भी हुआ, इधर का प्रेशर ज़्यादा पहाड़ी क्षेत्र में और खाई वाले क्षेत्र में प्रेशर कम, तो तुमने तो अपना बॉडी वेट बैलेंस में किए हुए हो, और थोड़ी सी हवाएं पुश होगी कहाँ से कहाँ, तुम्हारा सेल्फी कौन लेगा फिर? यमराज देवता। तो इसका मतलब ये है, जैसे तुमने ये कभी गौर किया है, हेलो प्रैक्टिकल बातें पूछ रहा हूँ, बैठे हो आराम से चेयर पे, बहुत तेज़ बिजली कड़की और तुम गिर गए हो, नहीं गिरे हो इस, ऐसा कुछ शुक्र है कि तुम नहीं गिरे हो अभी। यूट्यूब पे वीडियोस देखना, डिजास्टर्स और accidents because of lightning strike. Lightning होती होगी तो टेम्परेचर ज़्यादा होता होगा ना, और टेम्परेचर ज़्यादा तो लो प्रेशर, हवाएं एक्सपेंशन या कंप्रेशन, किसी एक एरिया में बहुत हाई टेम्परेचर तो हवाएं वहाँ से दूर जाएंगे ना।
और उसके तुम आ जाओगे चपेट में तो समझ में आ गई। ये अलग बात है, तुमने ऐसा महसूस इसलिए नहीं किया कि तुम्हारे बिल्कुल पास में लाइटनिंग स्ट्राइक अगर हो तो नॉट रिमेन द सेम, वहाँ पे एयर स्पीड चेंज हो जाता है। आगे चल के पढ़ेंगे हम लोग कितनी टेम्परेचर होती है और कितना प्रेशर जनरेट होता है, अभी नहीं, कब जब पढ़ेंगे लाइटनिंग स्ट्राइक तब उस जगह पे तो हवाएँ कहाँ ऊपर थोड़ी जा रही हैं, वो हॉरिजॉन्टली मूव कर रही है, तुम वहाँ बीच में आओगे तो क्या होगा, लुढ़क जाओगे। इसलिए कभी भी अपने घर में किसी भी एरिया प्लेसेस में हो तो अपना तुम जो बनाते हो ना, जैसे मान लो यहाँ रॉड निकला हुआ है तो नहीं मैं तो बिल्कुल सेफ हूँ जी, लाइटनिंग स्ट्राइक हुई सेफ रह पाओगे, थोड़ा सा मूवमेंट अनबैलेंस हुआ तुम उसके अंदर चले जाओगे, तुम्हारे पेट के अंदर वो चला जाएगा मान लो। ये कोई भी नुकीली चीज़ आसपास नहीं होनी चाहिए जो तुम्हारे रेंज में हो। डन, समझदारी उसी में है, अदरवाइज वेट करो लाइटनिंग स्ट्राइक होने का और घटना। जैसे कि दिल से बताना, तुम सब लोकल एरिया में जाते हो हेलमेट पहनते हो, मतलब तुम्हें upsc वाला दिखा रहे हो कि यू आर डिसिप्लिन, हेलमेट पहनना चाहिए ना। लगता है कि कौन सी बात है, जा रहे हो, अगर हो जाएगा फिर। तो हमने क्या क्या डिस्कस किया अभी बताना तो, प्रेशर का रिलेशन किससे, एल्टीट्यूड से, प्रेशर का रिलेशन किससे, रोटेशन ऑफ रोटेशनल स्पीड से, कह सकता हूँ मैं। अच्छा इसमें क्या है, इनवर्स डायरेक्ट, इसमें क्या है इनवर्स, इसमें क्या है स्पीड ज़्यादा तो प्रेशर इनवर्स, ध्यान रहेगा। सारे डायमेंशन जोड़ करके जब हम प्रेशर बेल्ट पढ़ रहे होंगे तो एक साथ सब अप्लाई होगा, और ये ध्यान रखना है। और वहाँ गलती किया फिर जैसे हर जगह बच्चे पढ़ते हैं ना, बुक पढ़ के या क्लासेस में, हमारी भी नॉलेज उसी लेवल की हो जाएगी। और यदि सारा कुछ अप्लाई करोगे कह पाओगे कि तुम मुझसे पढ़े हो या मैं कह पाऊँगा मैंने तो पढ़ाया है, मैं डिजोन कर दूंगा अगर तुमने नहीं बताया बाद में तो, हाँ मैंने नहीं पढ़ाया। डन इतना। चलो हमने क्या क्या देखा, अल्टीट्यूड, रोटेशनल स्पीड, अब बताओ टेम्परेचर के साथ, डायरेक्ट है इनवर्स है, टेम्परेचर ज़्यादा तो प्रेशर ज़्यादा, चप्पल निकाल के मार खाओगे, जूता से भी नहीं। जहाँ कहीं भी टेम्परेचर ज़्यादा तो प्रेशर, तुमने से कुछ लोग पढ़ा होगा P V equal to N R T, है ना, वही लगा रहे हो ना कि प्रेशर बढ़ाया तो टेम्परेचर, या टेम्परेचर बढ़ा तो pressure. This is for close system, pressure cooker. Earth is your open system. एक टीचर पढ़ा रहे थे, मैंने देखा यहाँ फिजिक्स के नियम लागू नहीं होते, ये geography है, बेवकूफ़ी। हाँ वही नियम लागू होता है यहाँ भी, बस फ़र्क क्या है, वो क्लोज सिस्टम है। अगर तुम मान लो कि आँच बढ़ा रहे हो, ठीक है, तो प्रेशर वहाँ पे तब बढ़ेगा तब उसको ढक्कन लगा दोगे, ढक्कन नहीं लगा तो ह-, हवाएं उड़ जाएंगी ऊपर, वही मेंटेन रहेगा, खाना देर से बनेगा।
देर से बनेगा ना। जैसे तुम्हें छोड़ दूं, अपनी मर्जी से पढ़ो, होमवर्क ना करो, कुछ भी ना करो, पंचवर्षीय योजना, इसकी तैयारी में अब प्रेशर बना दिया जाए मम्मी पापा की तरफ से, टीचर्स की तरफ से, संस्थान की तरफ से कि नहीं पचास एम सी क्यू करना है, डेली एक आंसर लिखना है। प्रेशर ज़्यादा तो द्विवर्षीय, एकल वर्षीय हो सकता है। रोलिंग प्लान पढ़े हो ना इकोनॉमी, रोलिंग प्लान। तो टेम्परेचर भी क्लियर हो गया। एक टेम्परेचर क्या होगा, इनवर्स डायरेक्ट, डन। तो हमने देखा एक टेम्परेचर, दूसरा देखा रोटेशन, तीसरा देखा अल्टीट्यूड। अब बताओ तो इवोपरेशन, अगर हवा में मॉइस्चर की मात्रा ज़्यादा हो, इवोपरेशन ज़्यादा हो, तो वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा या कम? कैसे? Dry air versus moist air, एक ऐसा हवा है जो शुष्क है, दूसरा है जिसमें नमी है, तो कौन हवा भारी होगा? अभी भी नमी बोल रहे हो तुम, इतना लंबा डिस्कशन करने के बाद भी। जो ड्राई एयर है उसमें क्या है, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन 99%, को रिप्लेस करके वाटर मॉलिक्यूल्स उसमें एंटर करेंगे, मीन्स हाइड्रोजन एच टू ओ। दोनों का वजन देखोगे तो कौन भारी है, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, ना कि हाइड्रोजन। तो जो भी हवा में नमी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी वो हल्की हो जाएगी, और हल्की होगी तो ऊपर जाएगी। अरे तभी तो बारिश होती है। और जहाँ पे गर्मी ज़्यादा वहाँ पे एवोपरेशन, आओ, जहाँ पे गर्मी ज़्यादा वहाँ एवोपरेशन और प्रेशर, वैसे भी गर्मी ज़्यादा तो प्रेशर कम, इवोपरेशन ज़्यादा तो प्रेशर आई। तो जिस हवा में हवा हल्की हो तो प्रेशर कम, हवा भारी हो तो प्रेशर ज़्यादा। अगर हवा में पानी की मात्रा ज़्यादा हो एटमॉस्फेयर में, वाष्प ज़्यादा हो तो हल्की हो जाएगी। वाष्प कहाँ जाता है, ऊपर जाता है ना। पानी गर्म करते हो तो वाष्प वाला हवा ऊपर जाता है, मतलब हल्की है वो, प्रेशर नीचे क्या हो जाएगा, कम। इसी प्रेशर को बढ़ाने के लिए तुम क्या करते हो, ढक्कन लगा देते हो। ठीक है? अगर तुम्हें अपने आप से नहीं हो पा रहा है तो अपने ऊपर डिसिप्लिन वाला ढक्कन लगा दो, मुझे इतना काम करना है, प्रेशर दो, जल्दी पक जाओगे, परिपक्व हो जाओगे, मेरा कहने का मतलब समझ में आई। तो जहाँ कहीं भी वाटर वेपर की मात्रा ज़्यादा, वहाँ का प्रेशर ज़्यादा या कम, है ना क्या कम। जहाँ पे जलवाष्प की मात्रा ज़्यादा वहाँ प्रेशर कम। तो कह सकता हूँ मैं कि pressure is inversely proportional to water vapour. कितने फैक्टर है बताना, वन टू थ्री फोर। और कोई फैक्टर है? चलो ग्रेविटेशन की बात करो, जहाँ कहीं भी ग्रेविटी ज़्यादा वहाँ का आप बताना।
जहाँ कहीं भी ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा हो, अर्थ का गुरुत्व बल ज़्यादा हो, वहाँ पे दबाव ज़्यादा या कम? एक बार इससे पूछो आज ही क्लास में, जहाँ दाब तब गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा, वहाँ पे एयर का भारी होगा या हल्का होगा? भारी होगा तो दाब ज़्यादा या कम? तो पोल वर्सेस इक्वेटर कहाँ भारी होगा हवाएं, दाब वहाँ पे। बात क्लियर है? जहाँ कहीं ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा वहाँ पे दबाव ज़्यादा। अब बताओ तो ध्यान से, सुनो ध्यान से, अर्थ वर्सेस बृहस्पति, वर्सेस बृहस्पति, एरिया सेम ले लिया हमने। मान लो कि एटमॉस्फेरिक एयर सेम है, एटमॉस्फेयर दोनों का सेम है, ऐसे केसेस में सेम एरिया में ज़्यादा प्रेशर कहाँ सेम ही होगा? कोई बताएगा? वीनस, मैंने पूछा बृहस्पति और पृथ्वी के बीच वीनस कहाँ से घुस गया? बृहस्पति कौन सा? जुपिटर। अरे मेरे अंग्रेज, मेरे को ये नहीं पता था तुम्हें बृहस्पति नहीं पता है, बृहस्पति ग्रह नहीं पता है तुम्हें? गुरु बच के रहना। सबसे बड़ा कौन सा है हमारे प्लेनेट सोलर सिस्टम में? जुपिटर। ज़्यादा बड़ा है मतलब कि ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होगा, वहाँ तुम्हारा वजन बढ़ जाएगा घट जाएगा? बढ़ जाएगा। वजन बढ़ेगा तो प्रेशर बढ़ेगा घटेगा? मान लो कि तुम्हारे ऊपर ये यहाँ चढ़ जाए, तुम्हारे पीठ के ऊपर, तो और बृहस्पति के ऊपर जाकर तुम्हारे ऊपर चढ़ जाए, किसके उसमें ज़्यादा भारी महसूस लगेगा वो? जुपिटर में। अच्छा, पानी के अंदर तुम्हारे ऊपर कोई बैठ जाए और पानी के बाहर बैठ जाए, कब ज़्यादा फील होगा? प्रेशर ज़्यादा फील होगा। पानी में बल ऊपर को लगता है ना, उत्प्लावन बल लगता है ऊपर की ओर, तुमने वो लगा दिया ना पानी के नीचे, पानी का दाब। देखो ध्यान से, कॉन्टेक्स्ट क्लियर नहीं रखोगे तो पता लगा तो मैथ यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा एक्स वाई के रिलेशन में कितना दूर है, अगर निकाला तो कई बार आता है एक्स की value minus two and plus two, distance कितना होगा? डिस्टेंस कौन सा आंसर लोगे, प्लस टू वाला माइनस टू वाला? क्योंकि दूरी कभी नेगेटिव नहीं होती है, वो अदिश राशि है, तो क्या लेंगे? प्लस टू। तो दोनों रिजल्ट आया, बट सही कौन सा है? ऐसे ही क्वेश्चन यूपीएससी भी पूछते हैं, तो दिमाग माइंड रखना है वहाँ पे, ऐसा नहीं कि बस जो फ्लो में आया फ्लो स्टेट में आ गए। फ्लो स्टेट पता है किसे बोलते हैं? जब तुम जीवन के बहुत उच्चतम लक्ष्य को हासिल कर चुके होगे तब तुम फ्लो स्टेट में आओगे, जाकर होमवर्क कर लेना व्हाट इज, तब समय के साथ रहना, दुख दुख, लाभ हानि, लोभ, सब में एक समान होने दो, फ्लो स्टेट में आ जाओगे, तुम्हें परेशानी नहीं होगी, वो अलग बात है, बाबा बन जाओगे। डन। पांच फैक्टर थे, पांचों फैक्टर हमने पढ़ लिए। अब मैं पृथ्वी के अलग-अलग जगहों पे इन्हीं पांचों के बारे में डिस्कशन कर रहा हूँ।
टेम्परेचर की वजह से जब प्रेशर हो ज़्यादा या कम, उसे कहते हैं थर्मल। क्या बोलते हैं? क्लियर है? कोई भी वायु दाब या दाब पेटियां पृथ्वी पे किसकी वजह से होंगी? तापक्रम के ज़्यादा या कम होने से, उसे क्या बोलेंगे? थर्मल बोलेंगे। और इसके अलावे हमने चाहे वाटर वेपर की बात की, हाइट की बात किया, रोटेशनल स्पीड की बात किया, ग्रेविटेशन की बात की, कोई और फैक्टर की बात की जाएगी तो उसे बोलते हैं डायनेमिक। क्या बोलेंगे? डायनेमिक। कहते हैं ना डायनेमिक पर्सनालिटी हो, मतलब बहुत सारे गुण आपके अंदर हैं, वर्सेटाइल पर्सन। नहीं सुना है कभी? तुम हो, नहीं पता तो जाके चेक करना तुम हो। वेट, मैंने क्या बोला? अगर टेम्परेचर की वजह से प्रेशर की बात करेंगे तो उसे क्या बोलेंगे? थर्मल। और टेम्परेचर के अलावा इनसे कोई भी फैक्टर हो तो क्या बोलेंगे? डायनेमिक। ध्यान रहेगा। तो सबसे इजी पार्ट देखते हैं हम लोग। पृथ्वी पे आ जाओ। पृथ्वी पे कहाँ पे परमानेंट गर्मी और ठंडा है? एक तो यहाँ पे क्या है, परमानेंट टेम्परेचर कम है, तो प्रेशर क्या होगा? ये तो क्लियर है। तो पृथ्वी के जो northern pole and southern pole होगा, यहाँ पे क्या होगा? हाई प्रेशर। यहाँ पे हाई प्रेशर, ये क्लियर है। यहाँ पे ताप ज़्यादा है तो प्रेशर लो प्रेशर। तो ये जो तीनों प्रेशर हैं, ये तीन बेल्ट हो गए, पट्टियाँ हो गई। एक पट्टी हो गया पूरे पृथ्वी पे बेल्ट जहाँ पे हाई प्रेशर है, एक ये बेल्ट हो गया हाई प्रेशर है, और एक ये बेल्ट, बेल्ट हो गया जहाँ पे लो प्रेशर है। ये तीनों किसकी वजह से है? And that's why it is called thermal pressure belts. तो कभी क्वेश्चन आ जाए थर्मल या तापीय वायु दाब पेटियाँ डिटेल में डिस्कस करें, व्याख्या करें, तो क्या बताओगे? यही तीनों के बारे में। कारण क्या होगा? मेनली टेम्परेचर ज़्यादा होना या कम होना। टेम्परेचर कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा या कम, समझ में आ गया? कहाँ पे? जैसे कि अब इसके बाद एक इंटरेस्टिंग कहानी है, क्योंकि इतना नॉर्मल होता अगर पृथ्वी घूम नहीं रही होती, दिन रात नहीं होता, टेम्परेचर वेरिएशन नहीं होता, ऋतु परिवर्तन नहीं होता। कौन अब आएगा यहाँ पे हमारे स्टेबल लाइफ में विलेन। विलेन मतलब जो तुम्हारे जीवन में उथल पुथल मचाएगा। ग्रह दशा, शनि। अब यहाँ पे हम लोग आएंगे वैसी ग्रह दशा को लेकर के कि हो क्या रहा है। आगे बढ़ूं, टाइम कम है बट फिर भी थोड़ा सा बता देता हूँ। मान लो यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, कौन बोला कम? अगली बार कम गया तो मैंने बताया था ना कितना पानी लेना और उसमें क्या करना है, डाइव लगाना है और आत्महत्या कर लेना है। तो मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ क्या? कोशिश तो करो, कोशिश करने वालों कभी वेट वेट वेट, ठीक है, क्लास नहीं कि मैं पूरा कविता पढ़ूं। बताओ यहाँ पे क्या है? ताप ज़्यादा, हवाएं क्या हो जाएंगी? गर्म। गर्म होगी तो हवाएं कहाँ जाएगी? ऊपर की ओर। कितना ऊपर? ऊपर नहीं जाएगी? हवाएं कहाँ तक ऊपर जाती हैं? जहाँ पे जाकर रुक जाती हैं, उसे क्या बोलते हो तुम? ट्रोपोपॉज। हवा जितना ऊपर तक उठता है उसी अनुसार क्षोभ मंडल की हाइट डिसाइड करते हैं हम लोग। जैसे कि पोल के पास कितनी हाइट है? सात से आठ किलोमीटर। और इक्वेटर के पास कितनी हाइट है? अठारह से बीस किलोमीटर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ताप ज़्यादा, हवाएं ज़्यादा गर्म, तो ऊंचाई ज़्यादा, इसलिए ट्रोपोस्फेयर का या क्षोभ मंडल का हाइट यहाँ पे ज़्यादा। पोल पे टेम्परेचर कम तो हाइट कम, हवाएं कम ऊपर तक जाएंगी। इतना क्लियर है? अब कहाँ तक जाएगी ऊपर देखना तो चलो हवा को आगे बढ़ा रहे हैं। हवा गर्म है ठंडा? हवाएं गर्म है, मान लो यहाँ तक गर्म, जैसे जैसे ऊपर जाएगा ठंडा होगा, गर्म रहेगा। मान लो यहाँ पे ठंडा होना शुरू हुआ और ऊपर जाएगा तो कैसा हो जाएगा? बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। इतना क्लियर है? हाइट तक मान लिया अठारह के हाइट तक, अठारह से बीस के हाइट तक ऊपर गई और हो गई ठंडी। और यहाँ पे तो कांस्टेंट हवा सप्लाई यहाँ पे ऊपर जा रहा होगा क्योंकि गर्मी लगातार है, है ना इतना, तो ये लगातार ऊपर की ओर जा रहा होगा, ठंडी हो रही होगी, तो यहाँ पे जाके हवा गायब हो जाएगा या फैलेगा? क्योंकि इसके ऊपर नहीं जा रहा तो ये ठंडी हवा कहाँ जाएंगी? इस तरफ, और कहाँ तक फैलेगी? ध्यान सुनो, फैलेगी। तो यहाँ पे जो ऊर्जा लगातार इसको मिल रहा है, सप्लाई हो रहा है, कितनी ऊंचाई तक जाएगी? तो ऐसे भी देखो कि अर्थ ऐसे समझ लो, ये क्या है? इक्वेटर। यहाँ पे गर्मी ज़्यादा, हवाएं उठेंगी, जाएगी कहाँ तक आई? ट्रोपोपॉज तक। यहाँ से इस तरफ एक्सपेंशन और इस तरफ बहना शुरू हो जाए। अगर यहाँ से ज़्यादा हीट होता बहुत दूर तक जाता, कम हीट होगा तो कम दूर तक जाएगा। इससे जितनी ऊर्जा निकलती है टेरेस्ट्रियल रेडिएशन से ऑब्जर्व किया गया है, मिस्टर हेडली एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ऑब्जर्व किया कि ये ऊपर उठने के बाद में एक्सपेंशन करती है, लेकिन इसमें इतनी ऊर्जा है कि ये थर्टी डिग्री के आसपास, कहाँ तक? थर्टी तक इधर है एक्सपेंशन होता है, फैल जाता है। इतना क्लियर? ये क्या है? एक जनरल, कभी क्यों नहीं होगा, बताऊंगा आगे, कुछ भी हो सकता है होने को। जनरल क्या होता है वो समझ में आई? कहाँ तक गया? थर्टी तक। ऑब्जर्व किया हमने, एनर्जी सप्लाई हो रही है उसके अनुसार कहाँ तक गया ये? माना कि ये हमारा थर्टी डिग्री लैटिट्यूड पृथ्वी पर, तब ये थर्टी लैटिट्यूड, इतना क्लियर है। हवाएं उठी, यहाँ आई, यहाँ आई, और यहाँ से गिरना शुरू होगा नीचे की ओर, है ना। और जैसे जैसे नीचे की ओर आएगा टेम्परेचर बढ़ेगा घटेगा?
बोलना, टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा। और नीचे आएगा तो, और बढ़ेगा तो कैसा हो जाएगा? समथिंग लाइक दिस, गर्म होगा ना। क्लियर समझ में आ रही है? इसलिए क्योंकि इस पर मैं आगे कई क्वेश्चन बनाऊंगा, देख लो, ठंडा गर्म, ठीक है। जहाँ पे हवा गर्म ऊपर की जाए ठंडा हो जाएगी, पहले की ये सब पूरा ठंडा है, माइनस फोर्टी फाइव कम से कम टेम्परेचर। गिरना शुरू हुआ कहाँ पे? थर्टी के आसपास इस रीजन में। जैसे जैसे हवा नीचे आएगी गर्म होती जाएगी, कंप्रेस भी होगी। और जब हवा को तुम कंप्रेस करते हो तो प्रेशर बढ़ता है घटता है? तो बढ़ेगा। जहाँ पे हवा नीचे की ओर गिरेगा तो वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा या कम, और जहाँ से हवाएं ऊपर उड़ जाएंगे वहाँ पे कम। तो यहाँ पे हवाएं क्या थी? कम, उड़ गई ऊपर की ओर, लो प्रेशर। जहाँ पे हवा सबसाइड कर रहा है प्रेशर ज़्यादा होगा ना। और वैसे ही प्रेशर तुमने क्या पढ़ा था, हाइट ट्रोपोपॉज से कितनी हवा वहाँ पार्टिकल्स हैं, और यहाँ पे तो एक्स्ट्रा आ रही हैं, दाब ज़्यादा या कम? का मतलब पूरे पृथ्वी पर ये जो क्षेत्र है यहाँ पे लगातार हवाएं नीचे की ओर सबसाइड कर रही हैं थ्रू आउट द ईयर, तो प्रेशर ज़्यादा या कम? इस रीजन में क्या होगा? प्रेशर हाई। इतना क्लियर है? इसके बाद पृथ्वी में समा जाएगी, पृथ्वी में कहाँ जाएगी? ये फैल जाएगी। मान लो यहाँ पे एयर सबसाइड करे नीचे की, टकराएगी ज़मीन से, फिर कुछ इधर कुछ इधर, सब इधर इधर भी बराबर मात्रा में। इतना क्लियर है? हवाओं को हम इधर ले जा रहे हैं और कुछ हवाओं को गर्म है या ठंडी है, मान लो गर्म हवा है, सिर्फ ठंडा गर्म बताओ अभी, ठंडी या गर्म? गर्म हवाएं हैं। इतना क्लियर है? जैसे हवाएं गर्म हैं, वाटर होल्ड कैपेसिटी ज़्यादा या कम? का मतलब कि इस क्षेत्र से जो भी ओश, ओशनिक रीजन से क्रॉस करेगा यहाँ पे गिरने के बाद, इस तरह भी और इस तरह भी, जहाँ भी देखो कोई भी रीजन ले लो, मान लो इंडिया ले लो समझने के लिए, दिख रहा है यहाँ पे इंडिया कहीं, जहाँ पे थर्टी आसपास है, अट्ठाईस दिल्ली में है अभी, दिल्ली के पास क्या होगी, हवाएं गिरेगी या उठेगी? गिरेगी तो दिल्ली में प्रेशर ज़्यादा या कम? ज़्यादा। और जो हवाएं नीचे गिर रही हैं, ध्यान से बताना, वो गर्म है, पानी की मात्रा है? गौर करना, देखो जब हवा ऊपर की ओर जा रहा है क्या होगा? ठंडा। एक हाइट पे पहुंच जाएगा जहां पे हो जाएगा तुम्हारा ड्यू पॉइंट अचीव हो जाएगा और सारी पानी वहीं पे रिलीज हो जाएंगे, मतलब बारिश हो गई। अब जो हवाएं ऊपर तक गई वो कैसी हैं? बिना पानी का ड्राई, और ठंडी हवाएं हैं, ये कैसा है? ड्राई। ध्यान से देखना यहाँ पे वापस, ये एयर यहाँ पे है, बताओ कैसा है? हॉट।
मॉइस्ट है कि नहीं? मॉइस्ट है। यहाँ पे क्या बना? बादल, बारिश हो गई। यहाँ पहुंची हवा कैसा है? कोल्ड एंड, ये समझ में आया, ठंडी और शुष्क हवाएं हैं। यहाँ पे कैसा है? कोल्ड एंड, यहाँ पे जैसे जैसे की ओर जाएगा यहाँ पे कैसा हो जाएगा? हॉट एंड एंड ड्राई। पानी तो मात्रा उसमें है नहीं। जिस, जिस भी जगह पे हवा गर्म भी हो और पानी भी ना हो, बारिश होगी, मरुस्थल होगा। तब कोई ऐसी जगह जहाँ पे बारिश ना हो, मरुस्थल तो होगा ही, और गर्म है तो गर्म मरुस्थल है, तो हॉट डेजर्ट कहाँ पे है? छोड़ो थार। पूरी दुनिया के जितने भी हॉट डेजर्ट हैं, थार हो, सहारा हो, टकला मकान हो, वो भी हो, सिम्पसन हो, गिब्सन हो, विक्टोरिया हो, जितने भी जानते हो तुम डेजर्ट के नाम, ज़्यादातर थर्टी के आसपास होंगे, क्योंकि जो नीचे हवाएं गिर रही हैं कैसी हैं? गर्म हैं और शुष्क हैं। शुष्क हैं तो बादल नहीं बनेगा, बारिश नहीं होगी। क्लियर हो रहा है? ऐसा नहीं है कि मैं सब कुछ अभी बता चुका हूँ। जैसे जैसे हमारी क्लास बढ़ती जाएगी अगले एक डेढ़ हफ्ते, एक हफ्ते कम से कम डेढ़ हफ्ते लगेंगे क्लाइमेटोलॉजी फिनिश। मैंने कहा था यहाँ से चैलेंज होता है आपका शुरू, और ध्यान रखना ये समझ जाओगे पूरी geography तुम्हारे फिंगर टिप पे आ जाएगा। कोशिश कर रहा हूँ समझाने की मैं, तो समझ में आ रहा है? हवा उठ रही है, कैसा है यहाँ पे? गर्म एंड मॉइस्ट है, वाष्प ज़्यादा है, हल्की होगी हवा, प्रेशर कम, ऊपर आ गया कोल्ड एंड ड्राई, प्रेशर ज़्यादा है कम, ज़्यादा प्रेशर तो एक्सपेंशन में होगा। कहाँ पे आया? यहाँ पे cold and dry, subsidence, subsidence होगा तो क्या होगा? धीरे धीरे गर्म होता जाएगा और पानी की मात्रा तो है ही नहीं। मान लो कि जो हवाएं बहुत गर्म हो और पानी की मात्रा बिल्कुल ना हो, वो पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा कम एब्जॉर्ब करेगा अगर मिलेगा रास्ते में तो। तो ये है कि पृथ्वी पे ध्यान से सुनो, यहाँ पे जो हवाएं थर्टी के आसपास गिर रही हैं दोनों तरफ जाएंगी, इधर भी और इधर भी, और जो हवाएं सरफेस पे बहेंगी ये कैसी हैं? गर्म, और कैसी हैं? प्यासी। कैसी हैं? इनके अंदर पानी है नहीं, तो जो भी समुद्री एरिया मिलेगा उसका पूरा एवोपरेट कर लेगा उनको, एवोपरेशन ज़्यादा। मान लो समुद्र है, अगर उसमें से एवोपरेशन ज़्यादा होगा, नमक को भी एवोपरेट करता है ज़्यादा या सिर्फ पानी को? पानी को मात्रा वहाँ बढ़ जाएगी घट जाएगी, नमक वहीं रह गया, इसलिए समुद्र में सैलिनिटी बढ़ जाएगा। बात समझ में आई? बहुत गाढ़ा पानी होगा और गर्म भी। क्लियर है? तो बताऊंगा बाद में इसका क्या इम्पैक्ट है, बस इतनी बात समझ में आई। तो जो हवाएं थर्टी के पास नीचे डाउन गिर रही हैं यहाँ पे फॉल, और इस तरफ जा रही हैं और इस तरफ जा रही हैं, तो रास्ते में मॉइस्चर मिलेगा तो ऑब्जर्व कर लेंगे।
जब ये इधर आएगा तो गर्म है और समुद्री रीजन से हवा क्या ले लेगा, वाष्प, मॉइस्चर। जब यहाँ पहुँचते पहुँचते ऊपर की ओर उठना शुरू हो जाएगा, चूँकि हवाएँ गर्म हो रही हैं, तो क्या है, मॉइस्चर नाउ और हॉट भी है, ऊपर जाएगा तो फिर से बादल, फिर से बारिश, और ये होता रहेगा, ये सालों होता रहता है। और इसको पहली बार ऑब्जर्व किया था किसने, हेडली ने, इसलिए बोलते हैं हेडली सेल। क्या बोलते हैं, सेल। एक चक्र बन गया वहाँ पे। अगर आपका नाम क्या है, हरविंदर ने अगर सर्च किया होता, नाम क्या होता है इसका, हरविंदर सेल। तो मान लो हमारे क्लास के लिए कि इसको सर्च किया था किसने, हरविंदर ने। एच सेल कह सकते हैं, H for Harvinder, H for क्या हो तो कौन से गुरु का नाम था हरविंदर सिंह? दस गुरु है ना सिख में, कौन से नंबर वाले थे? हमारा होमवर्क बताना कल। दसों याद है? बताओ पहला कौन सा? दूसरा गलत हो गया पहले ही, गुरु भी बता रहा है, ये सीधा दसवां बता रहा है। छोड़ो, हिस्ट्री की क्लास नहीं है, वेट, हिस्ट्री क्लास नहीं है, ठीक है, वापस आओ। ये समझ में आ गया, ये हवाएँ जो इधर आ रही हैं, हवाएँ इधर भी जाएँगी ना सालों, पूरे साल होता रहता है। क्लियर है? इसीलिए आपके इक्वेटर के पास में जो कंट्रीज हैं, इक्वेटर के पास में, हेलो, जो कंट्रीज इक्वेटर के पास में हैं, वहाँ पे डेली बारिश होती है चार बजे। चार बजे तक क्या होगा, दो बजे तक, तीन बजे तक एवोपरेशन पूरा एक हाइट तक पहुंचेगा, कंडेंसेशन होगा और बारिश। तो लगभग every day you will observe rainfall where, equatorial region में। और जहाँ पे बारिश ज़्यादा वहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा है कम, यहाँ के सबसे अधिक कहाँ होंगे पेड़ पौधे, तो वहाँ के जो वन होंगे वो सदाबहार होंगे। सदाबहार वन कहाँ मिलते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ मिलेगा? अमेजन की साइज कितनी है फॉरेस्ट की? इंडिया से बड़ा है, इंडिया छोटा? इंडिया से बहुत ज़्यादा बड़ा, थोड़ा बहुत नहीं। ऐसा नहीं कि सब ब्राज़ील में ही है, अमेजन फॉरेस्ट पूरा एक्सपेंडेड है ना। अब छोड़ दो, हम पढ़ इन्वायरमेंट नहीं पढ़ रहे हैं, मैं इसमें सिर्फ लिंक कर रहा हूँ। जहाँ कहीं भी ये लगातार होता रहेगा सालों, तो ध्यान से आगे चल के प्रेशर के बाद तुम क्या पढ़ोगे, हवा। जहाँ हाई टू लो हवा में पढ़ोगे ना, एक होगा जो परमानेंट हवा होगा जो सालों बहती होंगी, दूसरा होगा जो सीजनल होगा, तीसरा होगा जो सिर्फ टेम्परेरी केसेस में होगा लोकल, जैसे कि लू। हाँ, अगला चैप्टर विंड है, वहाँ पे पढ़ेंगे हम लोग। में से ध्यान से, में से जो ये हवा तुम्हें दिख रही है थर्टी के पास, जो इधर जा रही इधर आ रही है, ये परमानेंटली आ रहा है डेली। तब ये हवा का जो भी नाम होगा, जो भी हवा है, ये सालों रहेगा। ट्रेड विंड बोलते हैं वैसे, या ट्रॉपिकल ईस्टर्ली बोलते हैं, थोड़ी देर बाद बताऊंगा, अभी नहीं, ये प्रेशर बताने के बाद ये सालों बहती रहती हैं। क्लियर है?
काहे पढ़ रहे हो? फिर बाद में देखेंगे ना प्रेशर बेल्ट ऊपर नीचे होगा, पाँच डिग्री ऊपर चल जाएगा और क्या, तीस नहीं पैंतीस चला जाएगा, जीरो के पाँच ऊपर, जीरो नीचे पाँच नीचे। तो अभी वहाँ मत जाओ, अभी पहले समझो क्या बोल रहे हो। ऐसे नहीं होता, मैं बता दूंगा कैसे होता है। बारिश ज़्यादा होती है ना, मेघालय इक्वेटर पे है, मेघालय इक्वेटर पे है। जैसे आपको मैंने एक कारण बताया बारिश का, ये जो बारिश होती है ये थ्रू कन्वेक्शन हो रहा है। कन्वेक्शन मतलब संवहन, हवा गर्म हुआ और ये जो गर्म हवाएं ऊपर की ओर हीट एनर्जी ट्रांसफ़र कर रही हैं, तो मैंने पढ़ा था कि हीट को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रांसफ़र करने के तीन मेथड्स हैं। एक को कंडक्शन बोलते हैं जो डायरेक्ट सॉलिड से सॉलिड में हो, एक को कन्वेक्शन बोलते हैं जो हवा मतलब गैस या पानी में हो, जब वाटर बॉयल करते हो तो हीट ट्रांसफर होता है ना पूरे पॉट में, वो क्या हो, कन्वेक्शन है। मैग्मा ऊपर आता है, कन्वेक्शन करंट ऑफ मैग्मा, हवा ऊपर जाता है, कन्वेक्शन करंट ऑफ एयर। तो ये जो हवा ऊपर की ओर जा रही है कन्वेक्शन के थ्रू, ये चार तरह के रेनफॉल होते हैं, उसमें से एक होता है जिसको कन्वेक्शनल रेनफॉल, ये वो रेनफॉल है। हम पढ़ेंगे आगे पर्वतीय, हम आगे पढ़ेंगे फ्रंटल, आगे पढ़ेंगे साइक्लोनिक। मेरी बात समझ में आ रही है? उसमें अभी मत घुसो, वो अगला चैप्टर है। उसके बाद चैप्टर कौन सा है? विंड। उसके बाद कौन सा है? ध्यान रखो, ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये समझ जाओगे आगे सब इसी पे आधारित है। ठीक है, समझ में आया? हवाएं गर्म है, ऊपर की ओर उठ रही हैं, जैसे जैसे ऊपर जाएगी ठंडी होती जाएगी, कंडेंसेशन होगा, बादल बनेगा, बारिश होगा, ऊपर जाएगा बिल्कुल ठंडा हो गया, कोल्ड एंड ड्राई, एक्सपेंशन हुआ थर्टी के पास में कोल्ड एंड ड्राई, सब्सिडेंस होना शुरू हुआ, जैसे जैसे नीचे की ओर आएगा गर्म होता जाएगा हवा, ड्राई है, मरुस्थल बनेगा। दो हज़ार तेरह का UPSC क्वेश्चन कि बीस से तीस डिग्री के बीच में ही दुनिया के सारे के सारे हॉट डेजर्ट्स क्यों हैं, कारण बताइए। एक कारण मिला, जहाँ पे सब्सिडेंस ऑफ एयर है, जैसे कि प्रेशर हाई है और बारिश भी नहीं हो रही है क्योंकि हवाएं कैसी हैं, ड्राई है। Hot and dry, that is the features of hot desert. Cold and dry features of cold desert. Leh Ladakh clear है? कोल्ड है, उसमें मॉइस्चर ही नहीं है, ही नहीं मॉइस्चर होल्ड करने की। मेरी बात समझ में आई? और बारिश भी नहीं हो रही है, और डेजर्ट, डेजर्ट वो भी है लेकिन कैसा, कोल्ड। इतना क्लियर हो गया? तो एक तो यहाँ पे आया, अब एक आगे बढ़ रहा है, यहाँ से आगे मैं कल बढ़ूंगा वापस रिपीट करते हुए। और कल की क्लास मिस किया तो फिर आगे से मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। Thank you for the day.